हेलो गाइस, आप सभी का फिर से स्वागत है इंडिया के नंबर वन चैनल RACEVA ACADEMY में। ठीक है, आप सभी का बिहार बोर्ड के बच्चे जो बहुत, ठीक है, बहुत से बच्चे कह रहे थे भाई Engineering Graphics नहीं पढ़ाया गया है, उन सभी बच्चों के लिए लाया गया है भाई Engineering Graphics. ठीक है, जितने भी बच्चे क्लास को अटेंड कर रहे हैं, ठीक है, उन सभी बच्चों का भाई मोस्ट welcome है। ठीक है, इंडिया के नंबर वन चैनल RACEVA ACADEMY के बिहार सेमेस्टर में। ठीक है, आप सभी को बताया जाएगा Engineering Graphics के बारे में। ठीक है, सभी बच्चे, जितने बच्चे इंतजार कर रहे थे, ठीक है, सभी बच्चों का भाई मोस्ट welcome है। ठीक है, क्लास ऐसे ही अटेंड करते रहें और अच्छे से जान जाइएगा। आप सभी के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और रोचक भरे क्लास होने वाले हैं, जिसको बोल सकते हैं इंटरेस्टिंग। ठीक है, आप सभी को बहुत ही मजा आने वाला है इस क्लास में। ठीक है, अब Engineering Graphics के बारे में, ठीक है, जो बताया जाएगा आप सभी, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप अध्ययन करते रहिएगा। ठीक है, तो पहला चैप्टर जो आप सभी का है, पहला चैप्टर जो आप सभी का है बेसिक एलिमेंट्स। ठीक है, आप सभी को मैं दिखा रहा हूं यहां पर पहला चैप्टर जो आपका दिखाई दे रहा है basic elements of a drawing. ठीक है, इसका नाम इसी के अकॉर्डिंग रखा गया है। इसमें कितने एलिमेंट्स लगभग यूज किए जाएंगे, ठीक है, टूल्स हो गया, पेंसिल्स हो गए, ज्योमेट्री बॉक्स हो गया, ड्राइंग शीट हो गया, ड्राइंग बोर्ड हो गया। ठीक है, जितने भी एलिमेंट्स यूज किए जाते हैं इसी के अंतर्गत आता है। और सबसे बड़ी बात, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग जो दिया गया है चैप्टर के अकॉर्डिंग, ठीक है, ग्राफिक्स के माध्यम से आप सभी को बताया जाता है कि हमें ग्राफिक्स कैसे क्यों सीखना इंपॉर्टेंट होता है। जैसे किसी भी चीज का ड्राइंग के माध्यम से ही दूसरे से हम, ठीक है, पॉसिबल हो पाता है कि बात कर पाते हैं। हर व्यक्ति का लैंग्वेजेस जो होते हैं अलग-अलग होते हैं, और जो इंजीनियर्स यूज करते हैं उन सभी के लिए ड्राइंग सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, जिसको हम बोलते हैं ग्राफिक्स के माध्यम। ठीक है, क्या कह सकते हैं, ग्राफिक्स कह सकते हैं। ठीक है, इसीलिए इसको रखा गया है फर्स्ट चैप्टर के ठीक है, अंडर में रखा गया है basic elements of a drawing. अब इसके अकॉर्डिंग को देखा जाए तो इसमें क्या-क्या आता है। ठीक है, रोल ऑफ, ठीक है, जैसे रोल ऑफ इंजीनियरिंग ड्राइंग हो गया भाई, इंट्रोडक्शन हो गया, ठीक है, परिचय हो गया, जैसे मैंने बताया ना किसमें किसमें अकॉर्डिंग यूज किया जाता है, किस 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 क्षेत्र में यूज किया जाएगा। ठीक है, सिविल हो गया, मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, ठीक है, IT हो गया, मतलब हर एक सेक्शन के अंतर्गत यूज किया जाता है। हर एक चीज में इसका अलग-अलग नाम दिया जाता है। जैसे यूपी सेमेस्टर में इसका नाम दिया जाता है इंजीनियरिंग ड्राइंग, वैसे आप सभी को नाम दिया जाता है Engineering Graphics. ठीक है, सभी बच्चे अच्छे से भाई, अच्छे से सभी बच्चों को समझ में आ रहा होगा मुझे लगता है। ठीक है, इसीलिए इसका नाम हर एक, ठीक है, जैसे यूपी सेमेस्टर वालों में इसको ईडी कहते हैं, वैसे ही आप सभी में क्या कहते हैं, ठीक है, ईजी ईजी कहते हैं, Engineering Graphics कहते हैं। सभी बच्चों को अच्छे समझ में आ रहा है। तो जो पहला चैप्टर हमारा है यहाँ पर बेसिक एलिमेंट्स ऑफ ड्राइंग, ठीक है, इसमें आप सभी क्या पढ़ सकते हैं, क्या क्या पढ़ना इंपॉर्टेंट होता है, ये सभी चीजें बताई जाएंगी। ठीक है, ये सभी चीजें बताई जाएंगी। जैसे पेंसिल हो गया, पेंसिल का ग्रेडिंग सिस्टम हो गया और सेक्शन, जैसे यहां पर लिख दूं मैं, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ पेंसिल, ठीक है, पेंसिल हो गया, ठीक है, ग्रेड हो गया भाई, पेंसिल का जो ग्रेडिंग सिस्टम यूज किया जाता है, ग्रेड किस ग्रेड की पेंसिल है, ठीक है, ग्रेड यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, ग्रेड हो गया एंड सेक्शन, और क्या भाई सेक्शन, ठीक है, सेक्शन। सभी बच्चों को भाई अच्छे से समझ में आ रहा है कि नहीं? मुझे लगता है सभी को अच्छे से एनालाइज हो रहा होगा क्या क्या मुझे पढ़ना है, ठीक है। पेंसिल हो गया, ग्रेड हो गया एंड सेक्शन से। पेंसिल, अब कितने प्रकार के पेंसिल्स आप कितने टाइप्स के पेंसिल्स यूज कर सकते हो, ठीक है, how many types of pencil, ठीक है, कितने टाइप्स के पेंसिल यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो टाइप्स में आप लगभग अकॉर्डिंग देखते हैं भाई, ग्रेडिंग सिस्टम के आधार पर भी देख सकते हैं, ठीक है, ए ग्रेड, बी ग्रेड, ठीक है, सी ग्रेड, जितने भी ग्रेडिंग सिस्टम के आधार पर अकॉर्डिंग किया जाता है, सेक्शन किया जाता है और सेक्शन के अकॉर्डिंग भी यूज किया जाता है, ठीक है। सभी बच्चों को समझ में आ रहा है इसमें मुझे क्या पढ़ना है, ठीक है। पेंसिल हो गया, पेंसिल का, ठीक है, एक मेजरमेंट होता है, जैसे बी जहाँ पर दिखाया जाएगा, बी जहाँ दिखाया जाएगा, ठीक है, सॉफ्ट ग्रेड की पेंसिल हो गया, मैंने बताया ना ग्रेडिंग सिस्टम में सॉफ्ट ग्रेड की पेंसिल अगर बी दिखाया जाएगा, ठीक है, ग्रेडिंग के आधार पर देखा जाए तो सॉफ्ट ग्रेड की पेंसिल होता है, होती है, सभी बच्चों को पता है। सॉफ्ट ग्रेड हो गया, मीडियम ग्रेड हो गया, ठीक है, और हार्ड ग्रेड हो गया। हार्ड मतलब कठोर, ठीक है, हार्ड ग्रेड का अगर पेंसिल दिया जाए, देखो कितने टाइप्स यूज करेंगे भाई, तीन टाइप से, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, कितने टाइप्स के, थ्री टाइप्स के लगभग यूज किए जाते हैं, ठीक है, ग्रेडिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग, ठीक है, सॉफ्ट हो गया, मीडियम हो गया और हार्ड हो गया। क्या हो गया मेरे प्यारे बच्चों, सॉफ्ट हो गया, मीडियम हो गया और हार्ड हो गया, ठीक है, क्या हो गया, हार्ड हो गया, ठीक है। सॉफ्ट को किससे दिखाते हैं, देख ले जरा, बी से डिनोट करते हैं। मीडियम वाले को, जैसे मीडियम मध्यम ग्रेड को, ठीक है, और हार्ड ग्रेड वाले को, ठीक। तो सभी बच्चों को अच्छे से एनालाइज हो रहा होगा कि मुझे क्या-क्या पढ़ना है, किस-किस चैप्टर के अंतर्गत क्या-क्या चीजें आती हैं, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग जैसे पेंसिल आप पढ़ लेंगे तो इसी के अकॉर्डिंग आ जाएगा आप सभी का, क्या आएगा भाई, पेंसिल पढ़ेंगे तो कन्वेक्शन ऑफ लाइंस आएगा, ठीक है, क्या आएगा, कन्वेक्शन ऑफ लाइंस, ठीक है। सभी बच्चों को भाई अच्छे से समझ में आ रहा है कि नहीं? मुझे लगता है सभी को अच्छे से भाई एनालिसिस हो रहा होगा कि मुझे क्या-क्या पढ़ना है किस चैप्टर के अंतर्गत, ठीक है। ये सभी चीजें आपको अभी बताई दी जाएँगी, उसी के अकॉर्डिंग स्टेप बाय स्टेप हो सकता है फास्ट पढ़ाया जाए, दो दो तीन तीन घंटे के क्लासेस कराए जाए आप सभी को, ठीक है। तो आप सभी अच्छे से तैयार रहिएगा, ऐसा नहीं कि कोई भी क्लास आप मिस करो, मिस करोगे तो आपका भी, ठीक है, लॉस होगा, जिसको वजह से बहुत ज्यादा लॉस हो सकता है आप सभी का, ठीक है।
ठीक है, कन्वेक्शन ऑफ लाइंस, ठीक है, convection of lines, convection of lines and their application, ठीक है, एंड देयर एप्लीकेशन मतलब क्या क्या एप्लीकेशन यूज किए जाते हैं। यहां पर मैं लिख दे रहा हूं एंड देयर एप्लीकेशन, ठीक है। तो इसमें आप सभी क्या सीखोगे, ठीक है, how many types of lines, ठीक है, which is uses of the lines, मतलब कौन सी लाइन कहां पर यूज करना है, ठीक है, कौन सी लाइन कहां पर यूज करेंगे, ठीक है, how many types of lines, ठीक है, कितने टाइप्स के लाइंस यूज करेंगे। तो इस हेडलाइन आपको ये बताता है, ये जो दिखा रहा है, ठीक है, ये लाइंस, ठीक है, जो लाइंस होता है लाइंस के अकॉर्डिंग दिखाया जाएगा, मतलब कितने टाइप्स के लाइंस यूज किए जाते हैं, हर एक टाइप्स के लाइंस को स्टेप वाइज आपको बताया जाएगा, हर एक स्टेप में, ठीक है, जितने भी आपके बताए जाएंगे इसके अकॉर्डिंग, तो हर एक स्टेप में आप लाइंस के बारे में सीखेंगे, ठीक है। तो सभी बच्चे अच्छे से भाई, अच्छे से सभी बच्चों को क्लास करना है, इसमें सभी बच्चों को अच्छे से, जितने भी बच्चे क्लास अटेंड करेंगे सभी को अटेंड करना, ठीक है, क्योंकि आपको रोचक भरे क्लास तभी मिल पाएंगे जब आप क्लास को अटेंड करेंगे, ठीक है, अटेंड नहीं करेंगे। जैसे हो गया लेटरिंग एंड प्रिंटिंग्स के बारे में बताया जाएगा, इसमें लेटरिंग एंड प्रिंटिंग्स के बारे में बताया जाएगा। जितने भी क्लास आप अटेंड करोगे, ठीक है, जितने भी क्लास अटेंड करोगे, ठीक है, आपको एक नए रूप में, एक नए वे के साथ, न्यू वे के साथ बताया जाएगा। याद रखिएगा, न्यू वे के साथ बताया जाएगा आप सभी को, ठीक है, जो आपको बहुत ही अच्छे आनंद भरे क्लास मिल पाएंगे। तो ठीक है, इसमें और क्या सीखा जाएगा भाई, लेटरिंग एंड प्रिंटिंग के बारे में। मैंने क्या कहा भाई, हम्म, ठीक है, लेटरिंग, लेटर्स कौन कौन से होते हैं, ए टू जेड हो गया, जीरो से नाइन तक हो गया, ठीक है, ये सभी क्या होते हैं, ठीक है, जीरो टू नाइन, ठीक है, ए टू जेड जितने भी हैं ये सभी क्या होते हैं, लेटर्स होते हैं, ठीक है। इन लेटर्स पर क्वेश्चंस भी बनते हैं, ठीक है। अगर आपसे कह दिया जाए, ठीक है, सभी जितने भी पढ़ाए जाएंगे सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर आपसे कह दे, ठीक है, आप डिनोट करो या बताओ, ठीक है, क्या क्या बताना भाई, टेन एम एम की, अगर टेन एम एम का कह दे, लेटर्स को डिनोट करना है, डिनोटेड बाय टेन एम एम, ठीक है, दस एम एम की हाइट होनी चाहिए, ठीक है, 10 एम एम की हाइट होनी चाहिए, डिनोट करना है लेटर्स को ए टू जेड तक, ठीक है। अगर जीरो टू वन हो गया तो आपको उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग डिनोट करना होगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो इस जितने भी कंटेंट्स आपको मिलेंगे सभी, ठीक है, आप जानिए जितने भी कंटेंट्स आपको दिए जाएंगे हर एक कंटेंट्स में, ठीक है, आपको अच्छे से समझ में आए ऐसा कंटेंट्स दिया जाएगा, याद रखिएगा। इसी के बाद आ जाएगा स्केल, ठीक है, जितने कंटेंट्स आपको बताए जाएंगे, ठीक है, याद रखिएगा स्केल, आप सभी स्केल, ठीक है, जितने बच्चे जुड़े हुए हैं सभी बच्चे जानते हैं भाई स्केल कैसा होता है, ठीक है। उन स्केल्स पर जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे उन स्केल से क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग अगर स्केल के अकॉर्डिंग देखा जाए, ठीक है, इसके टाइप्स को देखा जाएगा, ठीक है, उन टाइप्स में से, उन टाइप्स में से दो टाइप्स हम लोगों को पढ़ना मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। कौन कौन सा भाई, ठीक है, प्लेन स्केल हो गया और डायगोनल स्केल। कौन कौन से, plane scale and diagonal scale, ठीक है। तो बताने का तात्पर्य यही है आप सभी को कि हर एक चैप्टर में मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले और बहुत सारे कंटेंट्स हैं इसके अंतर्गत, ठीक है। आपका सिलेबस अगर आप उठाओगे तो आपको बहुत सारे कंटेंट्स मिलने वाले हैं, जैसे इलिप्स हो गया, पहला पैराबोला हो गया, हाइपरबोला हो गया, ठीक है, जितने भी कंटेंट्स आपको मिलने वाले हैं, ठीक है, ये सभी आएंगे। जैसे मैंने बताया ना स्केल के, स्केल के दो ही टाइप्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है, कौन कौन से, प्लेन स्केल हो गया, डायगोनल स्केल आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इसी के बाद हमारा आता है, ठीक है, इसी के बाद आता है सेकंड चैप्टर जो आपको पढ़ना है, ठीक है। यहां पर देख लीजिए आप सभी, ठीक है, आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन। अब आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन किसे कहते हैं, ठीक है, किस, किसको डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो पहली बात जान जाइए, आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन उसे कहा जाए, ठीक है, जिसको डिनोट किया जाए। जैसे थ्री डी वे आप जानते हैं, थ्री डी, थ्री डी वे किस, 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 किसको कह सकते हैं, एक तरीके से मान लीजिए ये बॉटल दिखाई दे रहा है, थ्री डी वे है, ठीक है, आप इसको हर तरीके से देख सकते हैं थ्री डी वे। थ्री डी वे को कहते हैं, ठीक है, बॉटल हो गया, जितने भी सारे आपके एटमॉस्फेरिक, ठीक है, आप एटमॉस्फेरिक में देखते हैं, ठीक है, एटमॉस्फेयर में देखते हैं, नेचर्स वाली भी चीजें देखते हैं, वो सभी क्या है, थ्री डी वे में है। बात समझ में आ गई, ठीक है। वैसे ही आपका टू डी वे होता है जो ड्राइंग के माध्यम से, ग्राफिक्स के माध्यम से समझाया जाता है। बात समझ में आ गई। तो ये जो ग्राफिक्स है आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, इसको बोलते हैं टू डी वे में। बात समझ में आ गया। ये जो दिखाया जा रहा है इसको बोलते हैं, क्या बोलेंगे मेरे प्यारे बच्चों, क्या बोला जाएगा बताया जरा। ये जो आए अकॉर्डिंग, इस अकॉर्डिंग के दे, दे, अंडर देखा जाए, इस अकॉर्डिंग के अंडर देखा जाए तो इसको बोला जाएगा क्या बोला जाएगा भाई? टू डी, ठीक है, टू डायमेंशनल, टू डी मतलब two dimensional projection. Two dimensional projection को ही आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन कहा जाता है, ठीक है, which is called the two dimensional projection, ठीक है। अब टू डायमेंशनल प्रोजेक्शन होता क्या है, ठीक है, इसको हम लोग चार क्वाड्रेंट्स में अध्ययन किया जाएगा। कितने क्वाड्रेंट्स में, ठीक है, learn about two four quadrants. बात समझ में आ गई, फोर क्वाड्रेंट्स में इसको लर्न किया जाएगा, ठीक है। ये आपका होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट। कौन सा क्वाड्रेंट मेरे प्यारे बच्चों? फर्स्ट क्वाड्रेंट, ठीक है। क्यों मतलब क्वाड्रेंट समझिएगा, क्वाड्रेंट। ये हो जाएगा सेकंड क्वाड्रेंट, ये आपका हो जाएगा थर्ड क्वाड्रेंट, ठीक है, ये आपका हो जाएगा फोर्थ क्वाड्रेंट। तो फोर्थ क्वाड्रेंट्स में आप सभी, ठीक है, एनालिसिस करेंगे, अध्ययन करेंगे कि इतने चारों क्वाड्रेंट्स में, ठीक है, जितने भी नंबर ऑफ क्वाड्रेंट्स आप सभी को दिखाई जा रहे हैं, रिप्रेजेंट कराए जा रहे हैं, इन सभी क्वाड्रेंट्स में ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में आप अध्ययन करोगे, जो आपको इंपॉर्टेंट होगा, दो क्वाड्रेंट्स इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। जानिए आपको दोनों क्वाड्रेंट्स में किसमें अध्ययन करना है। ये रहा आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, ठीक है, कौन सा भाई, फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया एंड थर्ड क्वाड्रेंट हो गया, ठीक है। Analysis to a first quadrant and third quadrant, आपको फर्स्ट एंड थर्ड क्वाड्रेंट में ही अध्ययन करना है, ठीक है। अब चलते हैं अगले वाले में चला जाए। पहले ये से जान लीजिए इसमें पढ़ेंगे क्या, ठीक है। मेथड ऑफ प्रोजेक्शन पढ़ेंगे, मेथड ऑफ प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन चल रहा है तो मेथड ऑफ प्रोजेक्शन, ठीक है, मेथड ऑफ पी मतलब प्रोजेक्शन समझिएगा आप सभी, ठीक है, क्योंकि मैंने प्रोजेक्शन वहां पर लिखा हुआ है तो आप पी मतलब समझोगे प्रोजेक्शन, मेथड ऑफ प्रोजेक्शन, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, मेथड ऑफ प्रोजेक्शन। तो आपने फर्स्ट में मेथड ऑफ प्रोजेक्शन सीखेंगे, कौन कौन से मेथड्स यूज किए जाएंगे। मैंने आपको बताया फर्स्ट क्वाड्रेंट थर्ड क्वाड्रेंट में आपको, ठीक है, डिनोट करना है, ठीक है, रिप्रेजेंट करना है इन दोनों क्वाड्रेंट में मेथड ऑफ, ठीक है, प्रोजेक्शन का, ठीक है। तो ये मेथड्स हो जाएंगे आप सभी का, ठीक है, आर्थोग्राफी प्रोजेक्शन का डिफिनीशन, ठीक है, क्योंकि डिफिनेशन आप सभी, ठीक है, एक बार बुक से देख लोगे, ठीक है, जब प्रोजेक्शन को डिनोट कराया जाएगा, ठीक है, रिप्रेजेंट कराया जाएगा, एनालिसिस कराया जाएगा आप सभी को, तो इन सभी को, ठीक है, आपको पढ़ने में अच्छे से मजा आएगा क्लास को अटेंड करने में, लेकिन कुछ चीजें आपको भी पढ़ना होगा। बात समझ में आ गई, कुछ चीजें आपको भी लर्न करनी होगी, ठीक है, पढ़ना होगा, ठीक है, याद रखिएगा कुछ चीजें आपको भी पढ़ना होगा। बात समझ में आ गई, ठीक है।
लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें से क्या आता है वही चीजें मैं केवल पढ़ाऊंगा। बात समझ में आई कि नहीं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या होता है वही चीजें आप सभी को पढ़ाया जाएगा, ठीक है, लर्न कराया जाएगा, याद रखिएगा। मैंने बताया आप सभी को फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट में ही बताया जाएगा प्रोजेक्शन, ठीक है, इसलिए मैंने लिखा मेथड ऑफ प्रोजेक्शन, ठीक है, फर्स्ट एंड थर्ड क्वाड्रेंट। ऐसे ही आप सभी पढ़ोगे, ठीक है, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन। जस्ट इसके अपोजिट वाले को कहते हैं आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन वाले को अपोजिट अगर किया जाए तो उसका बनता है आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन। क्या बनता है मेरे प्यारे बच्चों? Isometric projection. तो जो आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, या आप पढ़ते हैं, तो उसको जब हम लोग डिनोट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, तो रिप्रेजेंट करने का एक अलग अनोखा माध्यम होता है, ठीक है, अनोखा जिसको बोलते हैं डिफरेंट माध्यम होता है। जानते आप सभी हो, ठीक है, आइसोमेट्रिक को बोलते हैं three D, three dimensional view. बात समझ में आ गया? थ्री डायमेंशनल व्यू मतलब थ्री डी वे में देखा जाए तो इसको बोलते हैं आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, ठीक है, which is called the isometric projection three D way, ठीक है। तो थ्री डायमेंशनल में अगर रिप्रेजेंट किया जाए तो इसको बोलते हैं आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, ठीक है। इसमें एक्सेस यूज किए जाते हैं, ठीक है, एक्स एक्सेस, वाई एक्सेस और जेड एक्सेस। बात समझ में आ गया? इसमें एक्सेस यूज किए जाते हैं, मैं यहां पर लिख दे रहा हूं एक्स, ठीक है, वाई एंड जेड। बात समझ में आई? ठीक है, सभी को समझ में आया? ठीक है, एक्सेस मैंने बताया एक्स वाई जेड, ठीक है, एक्सेस हो गया ये आपका, ठीक है, X axis, Y axis and Z axis, ठीक, इन तीनों एक्सेस के अकॉर्डिंग थ्री डी वे को बनाया जाता है, डिनोट कराया जाता है। जैसे एक तरीका मैं बता देता हूं, ठीक है, जब बनाते हैं तो इसको प्लान्स में डिनोट किया जाता है, एक्स वाई प्लान। जैसे एक मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिखाया, जैसे ये स्केल हमने ले लिया, ठीक है, अभी डिनोट कर कर मैं दिखा रहा हूं यहाँ पर एक सिंपल से वे में, साधारण से वे में, ठीक है, साधारण से वे मैं आपको दिखा रहा हूं यहाँ पर, डिनोट कराया मैंने यहाँ पर, ठीक है, ठीक है, three thirty ninety thirty degree में डिनोट कराते हैं, ये ध्यान सुनिएगा, thirty degree ninety degree thirty degree में, ठीक है, एक्स रहेगा थर्टी और जेड रहेगा थर्टी डिग्री पर, और बीच में जो वाई एक्सिस जाता है वो नाइंटी डिग्री पर होता है। सही बच्चों को भाई समझ में आ रहा होगा, मुझे लगता है जितने भी बच्चे क्लास अटेंड करते हैं उन्हीं सभी बच्चों को भाई अच्छे से डिनोट करने में मजा आता है, क्लास को अटेंड करने में, ठीक है, denoted to the classes on the axis, तो मैं एक्सिस पर डिनोटेड करा, ठीक है, आपको डिनोट कराता हूँ 30 degrees, 90 degree and 30 degree, ठीक है। First 30 degree, second 90 degree and third 30 degree. तो मैं, मैं यहाँ पर पॉइंट कर लेता हूँ 30 डिग्री, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। केवल आपको, ठीक है, एनालिसिस करा रहा हूँ मैं कि कहाँ कहाँ पर मुझे क्या क्या पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि एनालिसिस रहेगा, आपको ध्यान रहेगा, लर्न करने में बहुत ही मजा आएगा, ये याद रखिएगा, लर्न करने में बहुत ही मजा आने वाला है। 30 डिग्री, ठीक है, 90 degree and 30 degree, 30 degree, 90 degree and 30 degree. तो यहाँ पर मैं डिनोट करने जा रहा हूं ये 30 degree, 90 degree, 90 degree and 30 degree, which is denoted by the 30 degree, 90 degree and 30 degree. मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर देता हूं 30 degree, 90 degree and 30 degree, 30 degree, 90 degree and 30 degree, 30 degree, 30 degree and denoted to 90 degree. तो ये रिप्रेजेंट करने का माध्यम है, ठीक है, रिप्रेजेंट करने का माध्यम है X axis, Y axis, X axis and Y axis and Z axis, ठीक है। मैंने कहा आपको 3 एक्सेस में डिवाइड किया जाएगा और जो पढ़ा जाएगा आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, ठीक है, 2 एक्सेस के अकॉर्डिंग पढ़ा जाएगा। कितने एक्सेस? 2 एक्सेस के अकॉर्डिंग पढ़ा जाएगा, जिसको हम लिख ले हैं X Y plane, Y Z plane and X Z plane. बात समझ में आया कि नहीं? एक्स वाई प्लान मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, X Y plane and Y Z plane, Y Z plane and Z X plane ये इस चैप्टर के अकॉर्डिंग मुझे जो पढ़ना है आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन के अकॉर्डिंग जो थ्री डी वे में कन्वर्ट करता है, ठीक है, जो हम लोग कन्वर्ट करते हैं या कन्वर्ट, ठीक है, कन्वर्जन करते हैं, ठीक है, according to a axis, according to a axis represented by a three D projection, ठीक है, जिसको बोला जाता है, रिप्रेजेंट किया जाता है आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन। तो थर्ड एक्सिस, तीनों एक्सिस में वन फर्स्ट एक्सिस है आपका X axis and Y axis and Z axis, इन तीनों को डिनोट किया जाएगा प्लान्स में X Y plans, J Y, Y Z plan and Z X plan. तो इन सभी के अकॉर्डिंग आपको जो भी व्यूज दिया जाएगा, ठीक है, जो भी प्रोजेक्शन डिनोट कराए जाएँगे, रिप्रेजेंट कराए जाएँगे, उनको, ठीक है, रिप्रेजेंट करना होगा आप सभी को, ठीक है, प्लान्स में X Y plan, Y Z and Z X plan में डिनोट करना होगा। अब चलते हैं आपके फोर्थ चैप्टर में, free hand sketching of engineering elements. Free hand sketching of engineering elements, इसमें आप फ्री हैंड मतलब क्या बोल सकते हैं, फ्री हैंड। फ्री हैंड मतलब आप जैसे हाथ को उठाकर, ठीक है, आप कुछ भी ड्रॉ करें जो क्वेश्चंस में दिया जाए, हैमर हो गया, ठीक है, प्लायर हो गया, आप सभी जैसे आपके जो अकॉर्डिंग दिया जाएगा, डिनोट कराया जाएगा, कुछ भी डिनोट्स कराए जा सकते हैं, ठीक है, कटिंग प्लायर, स्निप्स हो गए, ठीक है, इन सभी के जो स्केचेज बनाए जाते हैं उसको बोलते हैं free hand sketches engineering elements. Free hand sketches and engineering elements, ठीक है, according to a fourth chapter. आप सभी को फोर्थ चैप्टर के अंडर, ठीक है, क्या क्या एनालिसिस कराना है ये सभी चीजें बताई, जैसे थ्रेड्स होंगे, नट्स, नट्स एंड बोल्ट्स हो गया, नट्स एंड बोल्ट्स, थ्रेड्स हो गए, क्या हो गए, थ्रेड्स हो गया, स्टड हो गया, ठीक है, मैं यहां पर डिनोट्स करा देता हूं, स्टड, थ्रेड्स, थ्रेड्स हो गया, ठीक है, वॉशर हो गया, बहुत सारे ऐसे ही एलिमेंट्स हैं जो आप सभी को पढ़ाए जाएंगे। थ्रेड्स, वॉशर, वॉशर, ऐसे ही, ठीक है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है, फ्री हैंड स्केचिंग के माध्यम से, ठीक है, फ्री हैंड स्केचिंग के माध्यम से, ठीक है, आप डिनोट कराओगे, ठीक है, आपको डिनोट कराना होगा क्योंकि जो क्वेश्चंस आपको दिए जाएँगे according to a nuts bolts studs threads washer, ठीक है, सेट स्क्रू, बहुत सारे ऐसे ही एलिमेंट्स हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है, जो आपको डिनोट कराने होंगे, ठीक है, रिप्रेजेंट कराने होंगे फ्री हैंड स्केचिंग के माध्यम से, जो आपका फोर्थ चैप्टर है, ठीक है। फाइव एंड सिक्स चैप्टर जो है कंप्यूटर एनालिसिस, ठीक है, कंप्यूटर एनालिसिस या कंप्यूटर एडेड, ठीक है, ड्राफ्टिंग इंटरफेसेस, ठीक है। कौन सा होगा भाई आपका जो पांचवा होगा कंप्यूटर एडेड, ठीक है, ड्राफ्टिंग इंटरफेस, आप सभी को पता है, ठीक है। ऐसे ही पांचवा और छठवां चैप्टर जो डिनोट कराए गए हैं, पहले हम सभी जो अध्ययन करेंगे इन चार चैप्टर के, ठीक है, इन फोर चैप्टर्स के according to learn about this chapters, ठीक है। इन चारों चैप्टर्स को अच्छे से रिप्रेजेंट एंड लर्न कराया जाएगा, आप सभी को अध्ययन कराया जाएगा, ठीक है, with practice and three D way के माध्यम से। इन सभी चैप्टर्स जो आप सभी को लग रहे हैं, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इन, इन्हीं के अकॉर्डिंग आपको बहुत ही, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस जो मिलेंगे, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस जो एनालिसिस करना होगा, इन्हीं के अकॉर्डिंग एनालिसिस आप कर पाओगे। तो इन सभी चैप्टर्स जो होने वाले हैं आपको बहुत ही, ठीक है, रोचक भरे क्लास में मजा आने वाला है। जो रोचक भरा क्लास आपका चलेगा, ठीक है, इंटरेस्टिंग जो बढ़ेगा आपको, ठीक है, इंटरेस्टिंग बहुत ही मजा आएगा आप सभी को, याद रखिएगा, आप सभी को बहुत ही मजा आने वाला है, ठीक है। पहले हम लोग पढ़ लेते हैं Engineering Graphics में क्या-क्या हम लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग, दिखाई दे रहा होगा परिचय, ठीक है, ठीक है, परिचय जिसको बोल सकते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ इंजीनियरिंग ड्राइंग, ठीक है, इंट्रोडक्शन ऑफ इंजीनियरिंग ड्राइंग जिसको फर्स्ट बोल सकते हैं basic elements of a drawing, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अ, पहले हम लोग इंजीनियरिंग ड्राइंग, ठीक है, Engineering Graphics, ठीक है, इन दोनों को एक ही माध्यम होता है जो बताने का तरीका होता है, बस बोलने का तरीका अलग होता है, ठीक है। जैसे यूपी सेमेस्टर बोल, जितने भी बच्चे होते हैं बोलते हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग, वैसे ही आप जो बिहार सेमेस्टर के बच्चे हैं क्लास अटेंड कर रहे हैं वो बोलते हैं Engineering Graphics, ठीक है, जैसे Engineering Graphics, ठीक है, Engineering Graphics यहां पर जैसे मैं डिनोट करता हूं, देखिएगा जरा, इंट्रोडक्शन ऑफ Engineering Graphics, Engineering graphics, introduction of engineering graphics, ठीक, अकॉर्डिंग टू अ चैप्टर्स। ये अब आ जाते हैं थर्ड, अ, नेक्स्ट टॉपिक पर, ज्योमेट्रिकल ड्राइंग, ठीक है, ज्योमेट्रिकल, ठीक है, ग्राफिक्स पर अगर आज देखा जाए, ये रहा आपका ज्योमेट्रिकल ग्राफिक्स, ठीक है, ज्योमेट्रिकल ग्राफिक्स, ठीक है, denoted to a which is different shapes of the geometrical graphics दिखाई दे रहा है आप सभी को, ठीक है, डिनोट किया गया है एक ग्राफिक्स के माध्यम से, ठीक है, डिनोट करने का अलग ही वे है, ठीक है, एंगल मेथड जिसको इसमें जो दिया गया है, ठीक है, angle method denoted to a angle method, ठीक है, denoted to angle method, angle method, angle methods. तो different different geometrical shapes denoted by the angle method. जितने भी आपके डिफरेंट डिफरेंट शेपेस होते हैं ज्योमेट्रिकल शेपेस, उन सभी को एंगल मेथड से भी डिनोट किया जाता है, ठीक है, या angle cutting of angle method, ठीक है, एक एंगल पर, ठीक है, फिक्स करने के बाद उसकी कटिंग की जाती है, ठीक है, कटिंग करने से पहले, ठीक है, बिफोर अ कटिंग, कटिंग करने से पहले ये एक बॉल होता है, ठीक है, only on a ball represented the ball, ठीक है, एक बॉल होता है, ठीक है, सॉलिड बॉल जिसको बोल सकते हैं, मेटेलिक बॉल, ठीक है, converted which is converted by a, ठीक है, which is converted by a geometrical shapes, ठीक है, ज्योमेट्रिकल शेप्स। ऐसा ही एक ठीक है, सेकंड में, सेकंड है जो, ठीक है, इसको भी एंगल मेथड से किया गया है, जो कटिंग, जो इसका कटिंग बेसिस होता है, angle method, cutting basis angle method, ठीक है, कटिंग जो की जाती है एंगल मेथड से, एंगल मेथड। जितने भी ज्योमेट्रिकल शेप्स, ठीक है, शेप्स ड्रॉ किए जाते हैं, ठीक है, ज्योमेट्रिकल शेप्स, ठीक है, ग्राफिक्स में, उन सभी को एंगल मेथड से कटिंग की जाती है, ठीक है। एक अगर बॉल हो गया, ठीक है, ये बॉक्स हो गया, ठीक है, बॉल हो गया, बॉक्स हो गया, ठीक है, जो, चाहे जो भी शेप हो, ठीक है, जो भी शेप हो अकॉर्डिंग टू शेप, ठीक है, अगर मुझे कन्वर्ट करना है, ठीक है, या आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो आपको जो, जिस बॉक्स में, ठीक है, जो भी शेप में कन्वर्ट करना है, ठीक है, जैसे अगर आप चाहो तो इसको अगर इस जो, जो सर्कल दिखाई दे रहा है, ठीक है, एक बॉल दिखाई दे रहा है, अगर बॉल में लिया जाए, मान लेते हैं, ठीक है, ठीक है, मान लिया जाए अगर ये बॉल कुछ इस प्रकार से हो, ठीक है, डिफरेंट शेप में, किस शेप में भाई, कुछ डिफरेंट शेप में हो, ठीक है, कुछ डिफरेंट शेप में हो, तो ये जो डिनोट कर रहा है एक्चुअल बॉल में डिनोट नहीं कर रहा है। अगर इसको बॉल देखा जाए, शेप में देखा जाए, तो ये क्या होना चाहिए, एक सॉलिड गोल होना चाहिए हर एक एंगल से। तो अगर इसको हर एक एंगल से डिनोट करना होगा, ठीक है, तो अगर डिनोट करना होगा तो एक इसको प्रॉपर वे और प्रॉपर शेप देना होगा जो एक बॉल को रिप्रेजेंट करेगा, मेटलिक बॉल को, ठीक है। जैसे ये ज्योमेट्रिकल बॉल, ठीक है, ज्योमेट्रिकल मेटेलिक बॉल है, ठीक है, दिखाई दे रहा होगा ज्योमेट्रिकल। क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसको एंगल मेथड से कटिंग की जाती है, बस, ठीक है। अब चलते हैं अगले वाले पर, ठीक है। तो आप सभी को इसमें क्या-क्या पढ़ना है, मैं सिर्फ यही डिनोट्स करा रहा हूं, क्योंकि आपको याद दिला रहा हूं कि जितने भी बच्चे भाई जुड़ेंगे तो उनको प्रॉपर वे में, ठीक है, एक लर्निंग मेथड को मिलना चाहिए बच्चों को, तो इसीलिए आप सभी को दिखाया जा रहा है। पहले आप ज्योमेट्रिकल, ठीक है, जितने भी शेपेस, शेप्स देख रहे थे उन सभी को भी डिनोट करना होगा, क्योंकि ग्राफिक्स में बहुत सारे होते हैं, ठीक है, हर एक, ठीक है, हर एक फील्ड का अलग ही रोल होता है, ठीक है। अगर इसको डिनोट किया जाए तो मैकेनिकल इंजीनियर्स जितने भी होते हैं, ठीक है, जितने भी मैकेनिकल इंजीनियर्स होते हैं, ठीक है, तो उन सभी को ये डिनोट कराना होता है, ठीक है, ये बताना होता है, ठीक है। ये अगर देखा जाए, मैंने बताया ना, ये जो वे देख रहे हैं, ठीक है, तो इसको बोलते हैं आइसोमेट्रिक। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इसको बोलते हैं आइसोमेट्रिक, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन। क्या बोला जाएगा, आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन। क्यों, ठीक है, वाई क्यों बोला जाएगा ऐसा, क्योंकि देखिए जरा 30 डिग्री, 30 डिग्री और 90 डिग्री के वे में बनाया गया है, इसको एक प्रॉपर वे में बनाया गया है, 30, 30 एंड 90, एक्स और जेड प्लान में बनाया गया है। कौन से प्लान में इसको डिनोट किया गया है, which is denoted by a Z X plan या एक्स जेड प्लान, ठीक है, जेड एक्स भी लिख सकते हैं, एक्स जेड प्लान, ठीक। तो एक प्रॉपर वे में इसको बनाया गया है, बताया गया है, ठीक है। किसी न किसी मैकेनिकल या इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर ने इसको एक शेप दिया है, प्रॉपर वे में शेप। अब अगले वाले पर चलते हैं, ठीक है, एक अगले वाले पर चलते हैं। मतलब जितने भी आए अकॉर्डिंग टू अ, ठीक है, अगर देखा जाए according to a working method से, तो हर एक क्षेत्र में जो यूज किया जाता है हर एक प्रॉपर वे में, तो इन सभी जितने भी प्रॉपर वे होते हैं मैकेनिकल्स के, तो मैकेनिकल इंजीनियर के अंडर में एक आता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिविल की आप सिविल, सिविल इंजीनियर हो मैकेनिकल का वर्क कर पाओ, लेकिन अगर आप सीख लोगे तब कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे, ठीक है।
तो इसीलिए मैकेनिकल वर्कर जो होते हैं, मैकेनिकल इंजीनियर जो होते हैं, ठीक है, मैकेनिकल वर्क करते हैं। सिविल इंजीनियर तो सिविल, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सिविल के करेंगे। बात समझ में आ गई? तो आप सभी अभी जो देख रहे हैं, ग्राफ्स देख रहे हैं, ठीक है, तो ये जो ग्राफ दिखाया जा रहा है, ठीक है, ग्राफिक्स दिखाया जा रहा है, तो according to a mechanical engineer, ठीक है, हर एक वे में दिखाया गया है, ठीक है, एक कोई ना कोई मेजरमेंट दिया गया है, उस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग इस शेप को डिनोट्स कराया गया है, रिप्रेजेंट कराया गया है। अगले वाले पर देखते हैं हम लोग, ठीक है, ये आ गया आपका इलेक्ट्रिकल वर्क, ठीक है, जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर होते हैं, ठीक है, electrical electrical circle diagram, circuit diagram जो दिखाया गया है आप सभी को, ठीक है, ये नॉर्मल वे में दिखाया गया है। अगर इसका प्रॉपर वे देखा जाए तो एक बड़ा, ठीक है, अलग होता है, जैसे ग्राउंड वायरिंग होता है, ग्राउंड हो गया, ठीक है, हाउस हाउस वायरिंग हो गया, जैसे हर एक वायरिंग का, ठीक है, अलग अलग होता है, जैसे लाइट्स, फैंस, ठीक है, वायरिंग के अकॉर्डिंग देखा जाए, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के अकॉर्डिंग देखा जाए, लाइट्स हो गया, फैंस हो गया, ठीक है, बल्ब हो गया, फ्रिज, ठीक है, हर एक, ठीक है, टीवी, मतलब हर एक चीज के लिए प्रॉपर वे चाहिए हमें, इलेक्ट्रिक प्रॉपर वे में चाहिए, तो according to a electrical engineer. तो इलेक्ट्रिकल सर्किट देखो देखा जाए, अगर रिप्रेजेंट कराया जाए तो वायर, ठीक है, ये बनाया गया है, अगर देखा जाए, ठीक है, बैटरी के अकॉर्डिंग यहाँ बनाया गया है, बैटरी के अकॉर्डिंग वायर हो गया, वायर हो गया, लाइट बल्ब हो गया, स्विच हो गया, ठीक है, बैटरी, ठीक है, ये सारी चीजें रिप्रेजेंट कराई गई है, ठीक है। स्विच आप सभी के घर में भी होता है जो ऑन ऑफ करने पर वर्क करता है, ठीक है, ऑन करने पर चालू हो जाता है। आप सभी सो, सो, जितने बच्चे सोचते हैं भाई चालू हो जाता है, ठीक है, तो वो कट और, ठीक है, जैसे वायर का होता है, ठीक है, अगर मैंने ऑन किया तो जो वायर होता है, ठीक है, ऊपर उठा हुआ, तो ऐसे अगर सट जाए, ऊपर उठा हुआ है तो सट जाएगा, तो क्या हो गया, कनेक्शन प्रॉपर वे में जाने लगेगा भाई, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन प्रॉपर वे में जाने लगेगा। तो लाइट, अगर कनेक्शन लाइट का है तो लाइट ऑन हो जाएगा, बल्ब का है, अगर फैन का है या टीवी का है, ठीक है, जो कोई भी होगा, ठीक है, जो कनेक्शन होगा, तो वही चीज को, उस चीज को प्रॉपर वे में, ठीक है, ऑन हो जाता है। चलते हैं अब अगले वाले पर। तो ये हो गया आपका basic electrical circuit diagram, basic electrical circuit diagram, ठीक है। तो ये जितने भी आपको डायग्राम दिखाए जा रहे हैं, ठीक है, डायग्राम जितने भी दिखाए जा रहे हैं, ठीक है, तो ये आपका इलेक्ट्रिकल वर्क का डायग्राम ही अभी दिखाया जा रहा है। मतलब हर एक क्षेत्र में हर एक व्यक्ति के लिए अलग-अलग प्रॉपर वे में वर्क करने का अलग-अलग क्षेत्र होता है। तो अभी हम लोग पहले मैकेनिकल पढ़ें, अब इलेक्ट्रिकल वर्क का पढ़, पढ़, पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसके बाद जितने भी वे आएंगे, सिविल हो गया, ठीक है, IT हो गया, मतलब हर एक क्षेत्र का अलग वे होता है। तो पहले हम लोग ग्राफिक्स को पढ़ रहे हैं, पढ़ना क्या होता है ग्राफिक्स में, हर एक क्षेत्र में क्या होता है। ऐसा नहीं है कि आप इलेक्ट्रिकल हो तो नॉलेज नहीं होना चाहिए सिविल का, नॉलेज प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है, प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। अगर आप एग्जाम के अकॉर्डिंग देखेंगे तो आपको नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आपको तो भाई पास होना है तो पढ़ना तो पड़ेगा, ठीक है, तो पढ़ना तो पड़ेगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू अगर देखा जाए सिलेबस के अकॉर्डिंग तो सभी बच्चों को पढ़ना कंपलसरी हो गया है, ठीक है, Engineering Graphics, ठीक है। तो देखिए जरा बेसिक इलेक्ट्रिकल सर्किट डायग्राम देखा जाए तो आपका रेजिस्टेंस, बल्ब, कंडक्टर, ठीक है, बैटरी, स्विच, सभी चीजें देख, इसमें थोड़ा प्रॉपर में दिखाया गया है, देखिए जरा, रजिस्टर हो गया, लाइट बल्ब, ये रहा आपका switch, according to a battery, conductor, चालक जिसको बोलते हैं, ठीक है, कंडक्टर, कंडक्टर तो सभी बच्चों को पता होगा भाई कंडक्टर क्या होता है, ठीक है, कंडक्टर क्या होता है भाई, good, good electricity of a charges, जितने भी चार्जेस को, ठीक है, जल्दी से जल्दी ट्रांसफर करता है उसको बोलते हैं कंडक्टर, ठीक। अब आ जाते हैं सिविल, ठीक है, सिविल इंजीनियर्स, ठीक है, according to a civil engineer. तो सिविल इंजीनियर के अकॉर्डिंग अगर रिप्रेजेंट किया जाए किसी चीज को, जैसे हाउस हो गया, ठीक है, हाउस हो गया, सही बच्चे को अच्छे से भाई प्रॉपर वे में मुझे लगता है समझ में आ रहा होगा कि हाउस का जब अगर डायग्राम, ठीक है, किसी चीज को अगर बनाना होता है, ठीक है, तो जैसे हो गया किसी चीज का नक्शा, मैप हो गया, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अ मैप अगर रिप्रेजेंट करना है तो सिविल इंजीनियर, ठीक है, एक अच्छे वे में बताते हैं आप सभी को, ठीक है, बताने का तरीका भी अलग, ठीक है, और समझाने का तरीका एक प्रॉपर वे में होता है, तो सिविल इंजीनियर, ठीक है, according to a civil engineer, civil engineer के माध्यम से ही बताया जा सकता है, ठीक है। और अगर समझने का तरीका जैसे आप सभी को यहाँ पर दिखाया जा, दिखाया जा रहा है, ठीक है, यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा ड्राइंग रूम, ठीक है भाई, वर्किंग रूम, किचन, ठीक है, बाथरूम, मतलब हर एक चीज को प्रॉपर वे में बनाया गया है।
अभी ये आपका देखिए ड्राइंग रूम विथ, ठीक है, बाथरूम, ठीक है, ड्राइंग रूम हो गया, बाथरूम हो गया, ठीक है, बेडरूम हो गया, ठीक है, हॉल हो गया, ठीक है, जितने भी अकॉर्डिंग टू अ वर्क, ठीक है, सिविल इंजीनियर टू अ, ठीक है, इसको जो रिप्रेजेंट करता है वो कौन होता है भाई, सिविल इंजीनियर होते हैं, जो रिप्रेजेंट करने का माध्यम होता है सिविल इंजीनियर के माध्यम से होता है। अब आ जाते हैं इलेक्ट्रिकल आरेख, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक दिया गया है, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के जितने भी होते हैं इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अगर आपको दिखाया जाए, एक प्रॉपर वे में दिखाया जाए, अगर इस मोबाइल की बात की जाए तो ये जो वर्किंग मेथड है कैसे वर्क करता है, ठीक है, तो ये जो वर्किंग मेथड जो बताया जाता है, दिखाया जाता है, रिप्रेजेंट कराया जाता है, इसके अंदर बहुत सारे, ठीक है, एलिमेंट्स यूज किए गए हैं जो प्रॉपर वे में होते हैं। इसी एक के अकॉर्डिंग देख रहे हैं कैमरा लगा हुआ है, टच स्क्रीन लगा हुआ है, ठीक है, तो प्रोसेस जो है अलग-अलग वे में किया जाता है, ठीक है, प्रोसेस जो होता है अलग-अलग वे में किया जाता है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स ड्राइंग हो जाता है, एलडीआर हो गया, आर, ठीक है, आर हो गया, वी हो गया, ठीक है, तो ये सभी चीजें according to work a electronic mechanics, resistance, LED, voltage, ठीक है, यहां पर रेजिस्टेंस हो गया आपका, वोल्टेज हो गया, बैटरी अकॉर्डिंग, ठीक है, ये सारी चीजें जो होती हैं आपको इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के जितने भी, ठीक है, इंजीनियर्स होते हैं जो रिप्रेजेंट करने का माध्यम होता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के माध्यम से। जैसे आपने प्रॉपर वे में जैसे देखते हैं, आप चिप जैसे देखते हैं, ठीक है, जिसको मेमोरी बोलते हैं, सिम बोलते हैं, ठीक है, एक छोटा सा, ठीक है, इतना छोटे से चीज के अंदर बहुत सारी चीजें स्टोर की जा सकती हैं, ठीक है, उसको एक प्रॉपर वे में बनाया जाता है, ठीक है, इसी के अकॉर्डिंग तभी हमारी सारी चीजें उसमें स्टोर हो पाती हैं। ये जो सारी चीजें स्टोर होती हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के स्टूडेंट जो होते हैं उसको अच्छे, ठीक है, स्टूडेंट क्या बोल सकते हैं, जब वो स्टूडेंट से इंजीनियर बन जाते हैं तब उसको एक प्रॉपर वे में बनाना सीख पाते हैं, क्योंकि वो भी एक स्टेप वाइज स्टेप सीखते हैं भाई। पहले तो वो पहले देखते हैं, ठीक है, फिर थोड़ा वर्क करते हैं, ठीक है, थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे, ठीक है, प्रारंभ करते हैं पहले छोटे से, तब वो एक अच्छे, ठीक है, एक गुड इंजीनियर जिसको बोल सकते हैं, ठीक है, एक्सीलेंट इंजीनियर बन पाते हैं तभी वो। ये रहा आपका, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स का, ठीक है, एक अलग प्रॉपर वे में डायग्राम, जैसे रिले हो गया, एलडीआर हो गया, ठीक है, एलडीआर हो गया, आर हो गया, वी हो गया, वोल्टेज हो गया, रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, ठीक है, करंट हो गया, जितने भी सारे सब हैं।
एसी हो गया, मेंस हो गया, ठीक है, एसी मेंस हो गया, अल्टरनेटिव करंट हो गया, रिले, ये सारी चीजें प्रॉपर वे में इसको, ठीक है, कनेक्ट की जाती है। ग्राउंड हो गया, अर्थिंग हो गया, मतलब हर एक चीज इसमें देखते हुए ही अकॉर्डिंग टू वर्क इसको बनाया जाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के माध्यम से ही पूर्ण हो पाता है। अब अब हम लोग आ जाते हैं, जैसे फर्स्ट चैप्टर का हमारा जो था, जैसे इंट्रोडक्शन अभी चल रहा था ग्राफिक्स का, वो सारा जितना था ग्राफिक्स का इंट्रोडक्शन था, जो फर्स्ट चैप्टर के अकॉर्डिंग टू देखा जाए हम लोगों का, ठीक है, तो फर्स्ट चैप्टर के अकॉर्डिंग पहले हम लोगों को क्या क्या सीखना है प्रॉपर वे में। प्रॉपर वे में हमें क्या क्या सीखना है, ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट। इंस्ट्रूमेंट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो फर्स्ट हमारा आता है drawing board. According to our drawing board, ठीक है, ड्राइंग बोर्ड। तो ड्राइंग बोर्ड में, ठीक है, बहुत सा, बहुत सारी चीजें भी होती हैं जिसको जानना बहुत ही जरूरी होता है, ठीक है। तो पहले हम लोग ये चीजें देखते हैं। ये आपको, ठीक है, ये जो दिखाई दे रही है, ठीक है, ये जो दिखाई दे रहा है इसको बोलते क्या है, स्ट्रिप्स बोलते हैं, ठीक है, स्ट्रिप्स बोलते हैं इसको। इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रिप्स बोलते हैं। और ये जो होता है ये बैटन्स होता है, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, ये और ये जो है बैटन्स है, ठीक है, और ये जो बीच में पट्टी जैसा आप सभी को दिखाई दे रहा है ये स्ट्रिप्स है, ठीक है। और ये जो लास्ट में साइड में दिखाई देता है एबोनी एजेस बोलते हैं या वर्किंग एजेस बोलते हैं, ठीक है, एबोनी वर्किंग एजेस भी, ठीक है, एबोनी वर्किंग एजेस या एबोनी एजेस या, ठीक है, are working edges, are ebony working edges, ebony edges, ठीक है, कोई भी आप नाम बोल सकते हो, ठीक है, लेकिन प्रॉपर वे में नाम आपको पता होना चाहिए। According to our drawing board, ठीक है, अगर देखा जाए इसको क्या मैंने बताया, इसको बैटन्स बोलते हैं। और ये जो, ठीक है, हॉरिजॉन्टली, ठीक है, हॉरिजॉन्टली पट्टी लगाई गई है, ठीक है, वुड की, तो इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रिप्स बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं भाई इसको, strips, strips, battens, battens, ebony edges are, are working edges, are ebony working edges. Front, ठीक है, ये कौन सा है भाई, फ्रंट है किसका, ड्राइंग बोर्ड का, ठीक है। ड्राइंग बोर्ड की जो फ्रंट होता है कुछ इस प्रकार होता है, working surface area, working surface area, top area, ठीक है, working surface area, top area, ठीक है, इन दोनों में से कोई भी नाम बोल सकते हैं। वर्किंग सरफेस एरिया, और टॉप एरिया, जिसको बोल सकते हैं drawing board on the top, ठीक है। ड्राइंग बोर्ड का जो टॉप का, ठीक है, जिस पर हम लोग आपकी ड्राइंग शीट को, ठीक है, क्या करते हैं, रखते हैं, ठीक है, ड्राइंग शीट को रखकर वर्क किया जाता है, इसको बोलते हैं वर्किंग सरफेस एरिया या टॉप एरिया, ठीक। तो ये बैक साइड था, तो बैक साइड में आप सभी को बताया गया था, ठीक है, ड्राइंग बोर्ड के बैक साइड को रिप्रेजेंट किया गया था बैटन्स में, ठीक है, बैटन्स में और किसमें, स्ट्रिप्स में, एबोनी एज, वर्किंग एज या एबोनी वर्किंग एजेस, ठीक है। तीन नाम मैंने आपको बताया, किसका भाई, एबोनी एज का, किस, कौन से एबोनी एज का, जैसे ये एबोनी एजेस मैंने ये दिखाया ना आप सभी को, ये जो दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं ebony edges are working edges are ebony working edges. And second next topic ये आपका आ गया भाई ड्राइंग, ठीक है, जो ड्राइंग सीट, ड्राइंग बोर्ड की साइजेस होती है, sizes of the drawing board, sizes of the drawing board, sizes of the drawing board, drawing board, B O drawing board, sizes of the drawing board, ठीक है। तो पांच, ठीक है, अगर साइज के अकॉर्डिंग, ठीक है, देखा जाए, अगर साइज के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये पांच तरीके के ड्राइंग बोर्ड की साइजेस यूज किए जाते हैं। कितने तरीके के, कितने टाइप्स के, ठीक है। अगर साइज के अकॉर्डिंग देखा जाए ड्राइंग बोर्ड की टाइप्स जो होते हैं, ड्राइंग बोर्ड के टाइप्स जो होते हैं पांच होते हैं, ठीक है। एंटीक्वरल साइज फर्स्ट होता है, first of all antiquarial size, and second double elephant size, and third imperial size, and fourth half in imperial size, and fifth quarter imperial size. तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक, ठीक है, antiquarial size B zero represented by that B zero and the size of, and the size of 1250 and 9 into 900 mm, ठीक है। जितने भी साइजेस को रिप्रेजेंट किया जाएगा, ठीक है, रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होगा, माध्यम होगा, एमएम में होगा, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अ एमएम।
ठीक है, तो जो double elephant and the next double elephant size होता है 900 इंटू 650 एम एम, ठीक है। And the third, and the third imperial size B, B two, imperial size and the B two, ठीक है, रिप्रेजेंटेड बाय द, ठीक है, किसमें represented to the M M, 650 into 500 M M, 650 into 500 M M. And the fourth half imperial size represented by the B3, किससे रिप्रेजेंट किया जाता है इसको, B3 से। एंड the, ठीक है, इसको एम एम में डिनोट किया जाएगा तो 500 इंटू 350 एम एम, ठीक है, 500 इंटू 350 एम एम, ठीक है। And the last of the, ठीक है, quarter imperial size represented by the B4, ठीक है, represented by the B4 according to अगर देखा जाए एमएम में 350 इंटू 250 एमएम। ये सारे जितने भी साइजेस दिखाए गए हैं ये आपकी ड्राइंग बोर्ड की साइज होती है, ठीक है। अगर ड्राइंग शीट लिया जाए, ड्राइंग बोर्ड के ऊपर ही ड्राइंग शीट को रखते हैं, मैंने वजह से आपको बताया, तो वो साइज क्या होगा, इससे रिड्यूस होगा। ड्राइंग शीट का साइज जो होगा हमारा रिड्यूस होगा। कैसा होगा, रिड्यूस साइज होगा। ध्यान सुनिएगा, रिड्यूस साइज किसका, ड्राइंग शीट का। एंड द नेक्स्ट, नेक्स्ट वाले पर चलते हैं। नेक्स्ट जो होता है टी स्क्वायर। अब ये लगा कहाँ होता है, जैसे मैंने आपको बताया ebony as a drawing sheet, जो ड्राइंग बोर्ड होता है, ठीक है, ड्राइंग बोर्ड होता है, उसके कॉर्नर पर जब मैंने आपको बताया एबोनी एजेस, ठीक है, are ebony working edges, are working edges, ठीक है, वहाँ पर रिप्रेजेंट किया जाता है, लगाया जाता है, क्या लगाया जाता है, टी स्क्वायर। टी स्क्वायर के इस साइज को यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, मैंने जो कलर किया हुआ है, इसको एबोनी एजेस या वर्किंग एजेस पर इसको फिट किया जाता है। जैसे कि अकॉर्डिंग टू देखा जाए यहाँ पर, यहाँ पर किया ना मैंने, तो इसके इस तरफ एबोनी एजेस को लगाते हैं, एबोनी एजेस या वर्किंग एजेस पर, ठीक है, क्या लगाते हैं, टी स्क्वायर रिप्रेजेंट करते हैं। तो टी स्क्वायर को स्लाइड कराते हैं ऊपर नीचे वर्क करने के लिए, यूज करने के लिए। अगर देखा जाए तो कुछ इस प्रकार से टी स्क्वायर इस पर फिट किया जाता है। ये बोनी एजेस हो गया, इसी पर टी स्क्वायर फिट करेंगे, इसको ऊपर नीचे मूव कराते हैं, ठीक है, वर्किंग, ठीक है, वर्किंग एनालिसिस के, ठीक है, अगर जैसा हमें वर्क चाहिए उस प्र-, ठीक है, अगर देखा जाए तो उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को यूज करना होता है, ठीक। तो मैंने आपको बताया भाई टी स्क्वायर, जो टी स्क्वायर आपको बताया गया, रिप्रेजेंट कराया गया है, इसका क्या यूज होता है बताया जरा। एक पैरेलल परपेंडिकुलर, ठीक है, जितने भी लाइंस ड्रॉ किए जाएँगे, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अ लाइंस, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अ लाइंस, ठीक है, यूजेस अकॉर्डिंग और टू द लाइंस, ठीक है, उपयोग के आधार पर, ठीक है, यूज के आधार पर, ठीक है, on the basis of a uses, use के आधार पर टी स्क्वायर के जो शेप, ठीक है, इस पर कुछ मेजरमेंट भी लिखा रहेगा, कुछ ना कुछ मेजरमेंट जरूर रिप्रेजेंट रहेगा। उस मेजरमेंट, ठीक है, माध्यम से हम लोग क्या यूज करते हैं, parallel and the perpendicular lines uses. ये कुछ इस प्रकार जैसे रखकर यूज करते हैं, दिखाई दे रहा है आप सभी को, ठीक है। ये रहा आपका टी स्क्वायर, ये क्या है, टी स्क्वायर, ठीक है। ये जो अकॉर्डिंग टू दिखाया गया है ये टी स्क्वायर है, टी स्क्वायर, ठीक। तो ये टी स्क्वायर है, कैसे यूज करते हैं, परपेंडिकुलर पैरेलल, ठीक है। इसी पर रखकर परपेंडिकुलर लाइन भी खींच सकते हैं और पैरेलल वाली लाइन भी खींच सकते हैं, ठीक है। अकॉर्डिंग टू अ यूज, मतलब यूज करने के ऊपर डिपेंड करता है। किसके ऊपर डिपेंड करता है, आप सभी के ऊपर डिपेंड करता है कि हमें कैसे यूज करना है, ठीक है, ठीक है। किसके ऊपर डिपेंड करता है, आप सभी के ऊपर यूज कर, ठीक है, डिपेंड करने करता है कि आपको कैसे टी स्क्वायर को यूज में लाना है। अब चलते हैं नेक्स्ट वाले पर, ठीक है, ऑन द नेक्स्ट, नेक्स्ट वाले पर चलते हैं। ये आपका सेट स्क्वायर हो गया, ठीक है। कौन सा स्क्वायर भाई, सेट स्क्वायर। सेट स्क्वायर जैसा कि मैंने आपको बताया सभी बच्चों को, टी स्क्वायर, ठीक है, टी स्क्वायर के साथ भी सेट स्क्वायर यूज करते हैं। एक और बात, सेट स्क्वायर हमेशा सेट में आता है, किसमें आता है, सेट, सेट में आता है, ठीक है। दोनों ये जो लिखा गया इसीलिए इसका नाम रखा है सेट स्क्वायर, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग नाम रखा गया है कि सेट में आता है। इसमें तीन एंगल्स यूज किए जाते हैं। कितने एंगल्स? अगर आप मैथमेटिक्स के नजरिए से देखा जाएगा, हर ट्रायंगल का शेप, ठीक है, ट्रायंगल का जो होता है, अगर एंगल के मेथड से देखा जाए ट्रायंगल को अकॉर्डिंग टू अ एंगल, ठीक है, रिप्रेजेंटेड बाय द, ठीक है, ट्रायंगल। ट्रायंगल को अगर रिप्रेजेंट करना है तो एंगल के माध्यम से समझना चाहिए, ठीक है। अगर मैथमेटिक्स के नजरिए से देखा जाए तो हर एक ट्रायंगल्स की, ठीक है, एंगल को ऐड किया जाए तो 180 डिग्री आता है। कितना डिग्री आता है मेरे प्यारे बच्चों? 180 डिग्री आता है, ठीक है। तो जब एंगल के अकॉर्डिंग देखा जाएगा तब तो इसके हर एक एंगल का, जैसे ये एंगल हो गया, ये एंगल हो गया 45 डिग्री, 45 डिग्री, ठीक है, अपोजिट्स एंगल जो दिए गए हैं 45 45 degree and the last angle is the 90 degree, third angle जिसको बोल सकते हैं, ठीक है, थर्ड एंगल जिसको बोल सकते हैं। इन सभी को अगर ऐड किया जाए 45 प्लस 45 प्लस 90, तो क्या आ जाएगा बताए जरा, क्या आ जाएगा? तो 45 45 हो जाएगा 90 प्लस 90 हो जाएगा 180 डिग्री, ठीक है, 180 डिग्री। क्या दोनों सेम सेम आया? ठीक है, तो बताने का तात्पर्य, ठीक है, क्या करने का भाई, बताने का तात्पर्य हमारा ये है, ठीक है, रिप्रेजेंट करने का अर्थ ये है, ठीक है, रिप्रेजेंट मींस अगर रिप्रेजेंट के माध्यम से देखा जाए तो 180 टू 180 आना चाहिए। तो अब इसको अगर ऐड कर कर देखा जाए तो ये जो ट्रायंगल ये भी तो है, ये भी तो ट्रायंगल है, तो अगर इसको अब ऐसे सेट किया जाए कि ये भी ट्रायंगल में 180 डिग्री आना चाहिए, ये बेस आपको छोटा दिखाई दे रहा है तो ये कितना हो गया, ठीक है, इसको एक मेजरमेंट के माध्यम से ही रखा गया है, ये 30 डिग्री क्या होना चाहिए, 30 degree, 60 degree and the 90 degree, 30 60 90, ठीक। अगर ऐड किया जाए 30 प्लस 60 हो गया 90 प्लस 90 हो गया 180 डिग्री, ठीक है। ट्रायंगल्स के रूल से अगर देखा गया मैथमेटिक्स में इसमें तो आ गया आप सभी का 180 डिग्री, ठीक है। तो जैसा हमें एंगल रिप्रेजेंट करना होगा, ठीक है, सेट स्क्वायर का यूज करना होगा, टी स्क्वायर, अगर टी स्क्वायर के साथ यूज करना होगा, अगर मुझे 30 डिग्री का, ठीक है, 30 डिग्री का एंगल रिप्रेजेंट करना है तो मैं एक टी स्क्वायर पर, टी स्क्वायर पर, ठीक है, 30 डिग्री वाला उठाऊँगा। कितने डिग्री वाला मेरे प्यारे बच्चों, 30 डिग्री वाला। तो 30 डिग्री वाले को ऐसे सेट किया जाएगा अकॉर्डिंग टू वर्क, 30 डिग्री वाले को ऐसे सेट किया जाएगा। तो मैं सेट करने के बाद इस पर क्या करूँगा, 30 डिग्री का लाइन खींच दूँगा। अकॉर्डिंग टू वर्क 30 डिग्री का लाइन खींच दिया जाएगा, ठीक, अकॉर्डिंग टू वर्क 30 डिग्री का लाइन खींच दिया जाएगा ऐसे कुछ, ठीक है। सॉरी मैंने कुछ अलग खींच दिया, 30 डिग्री का लाइन खींच दिया जाएगा। देखिए कुछ कुछ इस प्रकार से 30 डिग्री अगर लाइन खींचा जाए, देखिए कुछ इस प्रकार से लाइन खींच सकते हैं हम सभी, कितने डिग्री का बताए जरा, 30 डिग्री का लाइन मुझे अगर रिप्रेजेंट करना है, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, 30 डिग्री का लाइन रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ पर पॉइंट रखकर आप 30 डिग्री का, ये जो एंगल जा रहा है 30 डिग्री का है। अगर आपसे बोलते 45 डिग्री का खींचना है तो ऐसे आप, ठीक है, मैंने क्या कहा, अगर इस तरफ से अगर खींचना है तो आप इस तरफ से भी खींच सकते हैं। तो ये आपका रहेगा 45 डिग्री का, ये आपका 45 रिप्रेजेंट करता है और ये आपका 30 डिग्री, ये कितना डिग्री रिप्रेजेंट करेगा 30 डिग्री, और ये जो रिप्रेजेंट करेगा 45 डिग्री रिप्रेजेंट करेगा, सॉरी 60 डिग्री, क्योंकि 30 है तो 30 है तो अपोजिट उसका होता है क्या, सॉरी 60 डिग्री होता है, ठीक है, 60 डिग्री होता है, ये 60 डिग्री 30 डिग्री, ठीक है। अगर 45 वाला यूज करना है तो आप 45 वाला स्केल इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ इस प्रकार वाला स्केल आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। दिखाई दे रहा है सही बच्चों को? चलो ब्लैक वाले पर दिखाई दे रहा है, ये 45, 45 एंड 90 डिग्री, ठीक है, और ये 30, 60 एंड 90 डिग्री, कुछ इस प्रकार से आप सेट स्क्वायर के साथ, ठीक है, टी स्क्वायर के साथ सेट स्क्वायर का भी यूज कर सकते हैं according to a work. And the next, next topic, ठीक है, सेट स्क्वायर का ये दूसरा है, ठीक है, जिसको बोल सकते हैं प्लास्टिक फाइबर जो यूज करते हैं, ठीक है, मेटलिक, तो उसमें ये कुछ लिया गया है। और ये जो सेंटर में आपको दिखाया गया है थर्टी सिक्सटी, थर्टी सिक्सटी नाइन्टी वाले में जो ये है फ्रेंच कर्व है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू वर्क, जैसे आप इलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला ये सब बनाते हैं, ठीक है, इलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला जो ब-, जब बनाया जाता है तो ये जो यूज किया जाता है इसको बोलते हैं फ्रेंच कर्व, ठीक है, क्या बोलते हैं, French curve, French curve. And the next 45, 45 and 90 degree, ठीक है, एंड द सेंटर क्या है आपका, ठीक है, क्या है आपका प्रोटेक्टर, ठीक है, जो मेजरमेंट करता है, मेजरिंग ऑन द एंगल्स, ठीक है, मेजरिंग ऑन द एंगल्स, ठीक है, ये क्या आपका प्रोटेक्टर 10 डिग्री 10 डिग्री से लेकर 180 डिग्री यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है। अगर उससे ज्यादा लेना है तो इसको मूव कराकर रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक। एंड द नेक्स्ट टॉपिक आपका मिनी ड्राफ्टर, नेक्स्ट टॉपिक आपका मिनी ड्राफ्टर जो रिप्रेजेंट किया गया है। अब mini drafter uses on the according to a uses के, अगर यूज के माध्यम से दिखा जाए, यूज के माध्यम से देखा जाए कैसे वर्क करना है, कैसे यूज करना है, ठीक है, तो मिनी ड्राफ्टर का यूज कैसे करेंगे अकॉर्डिंग टू वर्क अगर देखा जाए तो ये आपका रहा भाई मिनी ड्राफ्टर। तो मिनी ड्राफ्टर को अगर यूज किया जाए, देखिए जरा, तो मैंने आपको ड्राइंग बोर्ड बताया था, क्या बताया था मेरे प्यारे बच्चों? ड्राइंग बोर्ड। तो उस ड्राइंग बोर्ड के कॉर्नर पर, ठीक है, वर्किंग एज भी आपको दिखाया गया था। तो वर्किंग एज के ऊपर वाले पर कुछ इस प्रकार से देखिए आप, वर्किंग एज, ठीक है, वर्किंग एज बताया था, ठीक है, एबोनी एज के जस्ट ऊपर, जस्ट ऊपर, ठीक है, फिट किया जाता है मिनी ड्राफ्टर को। किसको? मिनी ड्राफ्टर को फिट, फिट करने का, ठीक है, मोस्ट, ठीक है, एरिया जो माना जाता है, ठीक है, ebony edges, working edges, the top work area is the, ठीक है, एज पर, इस एज पर फिट किया जाता है, ठीक। कौन सा भाई? मिनी ड्राफ्टर, ठीक, मिनी ड्राफ्टर जो यूज किया जाता है, वर्क किया जाता है कुछ इसके अकॉर्डिंग। अब इस पे, ठीक है, आप एंगल भी, प्रोटेक्टर का भी यूज कर सकते हैं मिनी ड्राफ्टर में, ठीक है, पैरेलल, परपेंडिकुलर विथ एंगल, ठीक है, मिनी ड्राफ्टर से यूज कर सकते हैं। तो जब अगर कुछ बच्चे जो ड्राइंग बनाते हैं, ठीक है, और मिनी ड्राफ्टर का यूज करना भी जानते होंगे, जो बच्चे नहीं जान पाते वो, वो बच्चे सेट स्क्वायर का यूज कर लेते हैं, सेट स्क्वायर के यूज से कर लेते हैं, लेकिन जानते सभी हैं, बना लेंगे अच्छे से, आप जानते भी अच्छे से हो, बना भी लोगे, ठीक है। जो बच्चे सेट स्क्वायर यूज करते हैं वो रोलर स्केल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। किस स्केल का इस्तेमाल करते हैं वो बच्चे जो सेट स्क्वायर का इस्तेमाल करते हैं? सेट स्क्वायर, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, वो किसके साथ यूज करते हैं? किसके साथ भाई? Roller scale, sorry roller, roller scale, ठीक है, set square plus roller scale के साथ वो इस्तेमाल करते हैं। जो मिनी ड्राफ्टर यूज करते हैं उनका इन सभी में आ जाता है, सेट स्क्वायर भी आ जाता है, रोलर स्केल भी आ जाता है, प्रोटेक्टर भी आ जाता है, तीनों चीजें, चारों चीजें एक साथ आ जाती हैं इसमें, ठीक है। इसमें आपका क्या आएगा? रोलर स्केल भी आएगा, सेट स्क्वायर भी आएगा, प्रोटेक्टर भी आएगा, प्रोटेक्टर भी आएगा, और क्या आएगा भाई? प्रोटेक्टर भी आएगा, ठीक, इसमें आपका प्रोटेक्टर भी आएगा, प्रोटेक्टर। तो तीनों चीजें इसमें आती हैं भाई। सेट स्क्वायर जब यूज करते हैं इन तीनों चीज को यूज करना पड़ता है। ऐसे ही आप मिनी ड्राफ्टर का यूज करेंगे, स्केल भी आएगा इसमें, ठीक है, प्रोटेक्टर भी आएगा इसमें, सेट स्क्वायर भी इसी में आएगा, ठीक है, रोलर स्केल भी इसी में आ जाएगा, क्योंकि रोलर स्केल का काम क्या होता है? पैरेलल खींचना लाइन को। तो ये एक वर्क के अकॉर्डिंग देखा जाए तो बेस्ट पड़ता है, मतलब तीन चार चीजें एक ही साथ चली आती हैं।
अकॉर्डिंग टू वर्क। लेकिन अगर ये, अगर आपको देखा जाए, अगर आपका एक हिस्सा टूट जाए इसमें से, ठीक है, अगर आधा हिस्सा भी तो वर्क करना बहुत ही कठिन हो जाता है। लेकिन आपका इसमें से कोई भी अगर हो जाता है, टूट जाता है अकॉर्डिंग टू अगर देखा जाए, लेकिन वर्किंग मेथड के वर्किंग पर्पस से देखा जाए तो ये बेस्ट पड़ता है, ठीक है। वर्किंग के पर्पस से देखा जाए तो ये बेस्ट पड़ता है मिनी ड्राफ्टर आप सभी का, ठीक है। मिनी ड्राफ्टर जो है आप सभी के लिए बेस्ट पड़ता है वर्किंग मेथड से अगर देखा जाए तब, ठीक है। तो नेक्स्ट वाले पर चला जाए, बताए जरा। ये देखिए दूसरा कुछ मार्केट से लाया गया जो प्रोटेक्टर है, कुछ इस प्रकार से हम लोगों को मिल जाता है। Sorry mini drafter, sorry mini drafter कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है मार्केट में, आपको मार्केट में आसानी से मिलेगा, ठीक है। अब दाम मत पूछ लीजिएगा सर कितने का मिलेगा, मार्केट में कितने का आएगा, ठीक है। तो आप जाइएगा पता करिएगा कितने का आता है। मैं तो कहूंगा भाई मिनी ड्राफ्टर ही यूज करना। जितने भी ठीक है बच्चे क्लास को अटेंड कर रहे हैं, मेरा जो सलाह रहेगा वो मिनी ड्राफ्टर का यूज करने का रहेगा, ठीक है। तो मिनी ड्राफ्टर यूज करने से बहुत ही बहुत ही बढ़िया पड़ता है। जैसे आपने सेट कर लिया, इसको ऐसे मूव करा दिया, ठीक, तो पैरेलल के पैरेलल लाइन भी खींच जाता है, 90 डिग्री पर भी खींच जाता है, एंगल का भी खींच जाता है, मतलब हर एक जितने भी होते हैं सारे स्टेप्स को ये फॉलो कर लेता है। आप कहोगे सर जी ड्राइंग बोर्ड वहां पर कहां से लाएंगे? अरे ड्राइंग बोर्ड अगर आपको नहीं मिलता है, वहां पर आपको बेंच तो मिलता है। बेंच के कॉर्नर पर ध्यान सुनिएगा, ये अगर मान लिया जाए हमारा बेंच है, ठीक, तो बेंच के इस टॉप पर, किस पर, इस टॉप पर मिनी ड्राफ्टर को हम लोग फिट कर लेंगे, ठीक। मिनी ड्राफ्टर को फिट कर कर अपना वर्क कर सकते हैं। बात समझ में आएगा कि नहीं? मिनी ड्राफ्टर का यूज करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, बेंच को ही ड्राइंग बोर्ड मान लेंगे, ठीक है। उस ड्राइंग बोर्ड के, इस ड्राइंग बोर्ड के टॉप पर, ठीक है, ड्राइंग बोर्ड के टॉप पर हम सभी क्या करेंगे, उसका यूज भी कर लेंगे। जो हमें यूज करना है, ठीक है, उसका यूज भी कर लिया जाएगा, जो ड्राइंग शीट हमें यूज करना है, ठीक है। तो ड्राइंग शीट यूज करने का अलग नहीं तरीका होता है, जो हम लोग यूज करते हैं वही तरीका होता है, कुछ नया तरीका नहीं होता है। बस ड्राइंग बोर्ड पर क्या होता है, ठीक है, उसके टॉप में लगाते हैं। जब हमारे पास बेंच है, ठीक है, क्योंकि बेंच पर ही आप ड्राइंग बनाओगे, मुझे जहां तक पता है, ठीक है, जिसको अच्छा वाला मिल गया तो बहुत बढ़िया, नहीं तो आप क्या करोगे, इसके टॉप पर ले जाओगे, टॉप पर ही मिनी ड्राफ्टर को फिट करोगे और वर्क करना स्टार्ट करोगे, ठीक।
चलो अब अगले वाले पर चलते हैं हम सभी। तो ये रहा आपका, ठीक है, उपकरण इंस्ट्रूमेंट बॉक्स। जो इंस्ट्रूमेंट बॉक्स आप यूज करते हो, ठीक है, उन सभी इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में कुछ मेजरमेंट के साथ बहुत सारी चीजें रखी हुई होती हैं, ठीक है। नंबर ऑफ जैसे बोल सकते हैं इस, स्केल्स हो गया, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स स्केल्स हो गया, इरेजर हो गया, पेंसिल हो गया, शॉर्पनर हो गया, ठीक है, बहुत सारी चीजें होती हैं, प्रोटेक्टर, कंपास, मतलब हर एक चीज इंस्ट्रूमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है, फिट किया या रखा रहता है। देखते हैं क्या क्या दिया गया है आप सभी को, ठीक है। दिया गया है interchangeable pencil and pen leads, ठीक है, जो लीड्स होता है उसके इंटरचेंजेबल होता है ना, आप हार्ड ग्रेड की पेंसिल, ठीक है, लीड्स यूज करते हो कि सॉफ्ट ग्रेड की लीड्स यूज करते हो, मतलब अकॉर्डिंग टू यूजेस उसके लीड्स भी आपको दिए जाते हैं, ठीक। तो फर्स्ट यही दिया गया था और दूसरा आपका दिया गया है बी ऑप्शन दिया गया है लॉन्ग डिवाइडर, ठीक है, लॉन्ग डिवाइडर हो गया। एंड द थर्ड दिया गया है लॉन्ग डिवाइडर, ठीक है, पहला जो दिया गया 150 का एमएम का, दूसरा छोटा दिया गया 95 एमएम का। ऐसे ही आपको कंपास मिलेगा, ठीक है, लॉन्ग इंक बो, ठीक है, बो कंपास जो 95 एमएम का होता है, ठीक है, 95 एमएम का दिया गया है, ठीक है। ऐसे ही आपका दिया गया लॉन्ग पेंसिल बो कंपास, वो भी लॉन्ग, ठीक है, 95 एमएम का दिया गया है। लेंथ, ठीक है, लेंथनिंग बार, ठीक है, लेंथनिंग बार, ऐसे ही इंकिंग पेन, ठीक है, क्रॉकल पेन, लीड केस और स्मॉल स्क्रू ड्राइवर। कुछ इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में स्क्रू ड्राइवर नहीं रहता है, ठीक है, आपका भी कहना ठीक है, ठीक है, हमारा सुनना भी ठीक है। कुछ जैसे इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में स्मॉल स्क्रू ड्राइवर नहीं होता है, लेकिन ठीक है, एक लेंस दिया रहता है आप सभी को, ठीक है, जूम करके देखने वाला। कुछ बच्चे बचपन में बहुत सारा यूज किए हैं, ठीक है, क्या क्या यूज किए भाई, उससे कागज जलाए हैं, ये लगाकर ऐसे रहता है, कुछ ऐसे लगाकर कागज को जलाते हैं धूप के माध्यम से, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट वाले पर हम लोग चलते हैं। ये जो इंस्ट्रूमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है, क्या क्या चीजें रखी गई हैं, उन सारी चीजों को आपको दिखा रहा हूं मैं, ठीक है। ये रहा आपका कंपास, ठीक, ये रहा आपका डिवाइडर, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो हर एक चीज आपको दिया गया है। प्रोटेक्टर जो कोण मापक होता है, कोण जैसे मेजरमेंट किया जाता है उन सभी चीजों के लिए, ठीक है, प्रोटेक्टर जिसका यूज किया जाएगा कुछ इस प्रकार से रखा गया है, उसको दिखाया गया है, याद रखिए, ठीक है। ये हो गया क्लाइनोग्राफ, ठीक है, इसका भी एंगल मेजरमेंट में भी यूज किया जाता है, ठीक है।
एंगल मेजरमेंट में यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये जो क्लाइनोग्राफ होता है बहुत कम बच्चे यूज कर पाते हैं, ठीक है। जो बेस्ट हमारा पड़ता है क्या होता है, मिनी ड्राफ्टर सबसे best uses to according to uses, according to work, ठीक है। Mini drafter is the best work of the drawing sheet, ठीक। तो ड्राइंग शीट पर जितने भी बेस्ट वर्क किए जाते हैं किससे किया जाता है भाई, मिनी ड्राफ्टर, पेंसिल, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में सारा आप कुछ आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका भाई pencils and sand paper block. Sand paper block का क्या करते हैं भाई, पेंसिल को रब कर कर, रब करने पर, ठीक है, शार्प करने जैसे अगर पेंसिल को शार्प किया जाए तो रब करने की जरूरत पड़ती है, तो रब करने के लिए सैंड पेपर ब्लॉक का यूज किया जाता है। ये सैंड पेपर ब्लॉक है, क्या है ये आपका सैंड पेपर ब्लॉक। अब नेक्स्ट वाले पर ऐसे ही चलते हैं, ठीक है। इसमें यूज करना, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अ यूज दिखाया गया, यूज कैसे करना है। अब आ जाते हैं, ठीक है, कॉनिकल शेप, जैसे मतलब कैसे किस किस शेप का मुझे, ठीक है, क्या क्या इंस्ट्रूमेंट्स में रखा गया है, ठीक है, ये सारे दिखाए गए हैं। वेज एंड चेजल शेप, ठीक है, रबर इरेजर, ठीक है, ड्राइंग शीट। अब आ जाते हैं, ठीक है, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है अब ड्राइंग शीट। अब ड्राइंग शीट का साइड मैंने क्या बताया था कि रिड्यूस साइज होता है according to a drawing board. Drawing board से जितनी भी साइजेस ली जाती हैं वो हमारा छोटा होता है, ठीक है, रिड्यूस साइज होता है। बात समझ में आ गया। तो इसमें दो तरीके के यूज किए जाते हैं ड्राइंग शीट के साइज को, एक ट्रिम्ड होता है, एक ट्रिम्ड साइज होता है, एक अनट्रिम्ड साइज होता है, ठीक है। एक ट्रिम्ड होगा और दूसरा अनट्रिम्ड साइज यूज होगा। एक ट्रिम्ड हो गया और अनट्रिम्ड साइज हो गया, ठीक। ड्राइंग शीट तो साइजेस के अकॉर्डिंग कभी कभी पूछ देता है भाई, ठीक है, ए जीरो या डी जीरो, ड्राइंग का मतलब हो गया डी जीरो, ठीक है, ए जीरो, ठीक है। अगर देखा जाए अकॉर्डिंग टू वर्क, अगर आप में डी लिखता है तो कोई बात नहीं है, ठीक है, डी लिखता है तो कोई बात नहीं, ड्राइंग शीट को ही डिनोट कर रहा है, ठीक है। अगर ए लिखता है तब भी ड्राइंग शीट को डिनोट कर रहा है। अगर बी लिखता है तो ड्राइंग बोर्ड को डिनोट करेगा। ध्यान सुनिएगा, अगर बी लिखता है, ठीक है, अदरवाइज अगर बी लिखता है, अदरवाइज अगर बी लिखता है तो ड्राइंग बोर्ड को डिनोट करेगा, ठीक है। अदरवाइज अगर ए लिखता है, ठीक है, अगर ए रिप्रेजेंट करता है आर या डी रिप्रेजेंट करता है, ए या डी, ठीक है, तो वो होता है ड्राइंग शीट की साइज। जो दो साइजें यूज की जाती हैं, इन दोनों साइजों को आपको अच्छे से याद रखना है भाई। एक ट्रिम्ड होता है, दूसरा अनट्रिम्ड होता है। इसमें भी पांच तरीके के यूज किए जाते हैं, ए जीरो से लेकर ए फोर तक, ए जीरो से लेकर, ठीक है, ए फोर तक हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। ए फाइव वाला, ठीक है, ए फाइव वाला यूज नहीं करते हैं, नहीं यूज किया जाता है, लेकिन ए जीरो से लेकर ए फोर तक यूज करते हैं। जैसे वहां पर था बी जीरो से बी फोर तक हम लोगों ने यूज किया था, ठीक, ऐसे ही यहां पर ए जीरो से ए फोर तक यूज किया जाएगा। जो ए जीरो लिया जाता है, ठीक है, अगर ट्रिम्ड साइज को देखा जाए तो 841 से, ठीक है, 841 इंटू 1189, 1189 एम एम, ठीक है, जितने भी साइज, सारे साइज को एम एम में डिनोट किया जाता है। ध्यान सुनिएगा, जितने भी साइज लिए जाते हैं ड्राइंग शीट, ड्राइंग बोर्ड, ठीक है, और जिसमें मेजरमेंट किया जाता है, हर एक इंस्ट्रूमेंट को एमएम में डिनोट किया जाता है। अगर आप क्वेश्चंस करोगे, ठीक है, तो उसको भी डिनोट किया जाता है एमएम में। तो पहले आप जान रहे हो पहले क्लासेस में कि मुझे पढ़ना क्या-क्या है, ठीक है, एक बेसिक्स नोट्स आपके पास भी मिल रहा है, लेकिन पढ़ना है आपको भाई जितने भी सारे हैं क्वेश्चंस मैं अभी कराऊंगा, जितने भी लेटर्स, प्रिंटिंग्स, स्केल, सभी चीजों को कराया जाएगा, ठीक है, एकदम स्मूथली तरीके से क्वेश्चनिंग के साथ साथ, ठीक है। ये जो चैप्टर है हो सकता है, ठीक है, अगर दो-दो घंटे क्लासेस को अटेंड करेंगे आप सभी तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी खत्म करने की कोशिश किया जाएगा, ठीक है, अकॉर्डिंग टू, ठीक है, अगर आप जितना क्लास अटेंड करोगे उतने क्लास को अटेंड करोगे तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इसको कवर अप किया जाएगा, ठीक है। तो मैं अब चलता हूं भाई ए जीरो से मैंने बता दिया आप सभी को। अब अनट्रिम्ड को देखा जाए 880 से 1230 तक, ठीक है, 880 इंटू 1230 एम एम। मैं यहां पर अगर डिनोट करता हूं तो एमएम में डिनोट करूंगा, ठीक। तो अब ए वन से लेकर ए फोर तक देख लीजिए। ए वन का होता है 594 इंटू 841, इसी को जो 841 होता है फिर 841 यहां आ जाएगा, ठीक, 594 है तो 594, ठीक है, हर एक स्टेप में, ठीक है, अगले वाले स्टेप में उसको लेते चले जाते हैं, ठीक। तो लॉन्ग वाले साइज को, ठीक है, ऐसे ही अगले अगले स्टेप में घटाते चले जाएंगे और लेते चले जाएंगे। जैसे ए टू में अगर देखा जाए, ठीक है, ए टू में देखा जाए तो मैंने क्या बताया, 594 छोटे वाले को लेकर चले आते हैं नीचे एंड 422 इंटू 422। ऐसे अगर अनट्रिम्ड वाले को देखा जाए 450 इंटू 625, mm, ठीक है। ऐसे ही आप सभी का चला जाएगा भाई according to a A four size तक। अगर आपको लग, ठीक है, यहाँ तक आपको इंपॉर्टेंट बोला जाए तो यहाँ तक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कभी कदार पूछ देता है ड्राइंग बोर्ड या ड्राइंग शीट की साइजेस बताइए क्या होती है, ठीक है। या तो मैच द फॉलोइंग में दे देगा, इस ड्राइंग बोर्ड को इससे मिलाइए क्या क्या साइजेज होती हैं, तो याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है सभी बच्चों के लिए। मीटर, ठीक है, मीट, ठीक है, मीट्री, मीट्रिक स्केल जानते हैं आप सभी, मीट्रिक स्केल आपने देखा है भाई, स्केल जानते हैं मेरे प्यारे बच्चे, जितने भी स्केल जानते हैं उसी को बोला जाता है मीट्रिक स्केल, ठीक है। Drawing pins and cellotape, cellotape तो सभी बच्चे जानते हैं, मार्केट में आसानी से उपलब्ध होता है, लेकिन ड्राइंग जो पिंस होते हैं, ठीक है, ग्राफिक पिंस बोल, बोल सकते हैं, ग्राफिक, ठीक है, ग्राफिक पिंस भी बोल सकते हैं उसको, ठीक है। आपने पिन देखा होगा, जब आप कॉलेजेस में जाते हैं, जब किसी नोटिस को लगाया जाता है तो उसके ऊपर, ठीक है, एक नोटिस लगाने के बाद उसके ऊपर पिन लगा देते हैं कि वो हमारा टिका रहे वहाँ पर, ठीक है, स्टॉप हो जाए उसी जगह, उसी पोजीशन पर स्टॉप हो जाए, रुका रहे और सारे बच्चे नोटिस को पढ़ सके, ऑब्जर्व कर सके एंड रीड कर सके, ठीक है, किस चीज की नोटिस हमें दी जा रही है। वैसे ही आप सभी, ठीक है, ग्राफिक्स पिन्स, ठीक है, एंड सेलोटेप्स का यूज भी कर सकते हैं। बात समझ में आ गई। ड्राइंग पिन्स का भी आप उसी तरीके से यूज करेंगे, ठीक है, ड्राइंग पिन्स भी आप उसी तरीके से यूज करेंगे, ठीक है। अगर आपको लगता है मैंने, ठीक है, अगर आप ड्राइंग शीट पर बना रहे हैं, अगर आपने कुछ एंगल पर ऐसे रख दिया तो ऐसे अगर ड्राइंग शीट को रखेंगे सरक कर नीचे चला गिर आएगा, तो उस पर पिन या सेलो टेप लगा देते हैं साइड में कॉर्नर पर, ठीक है। आप अकॉर्डिंग टू यूज, ठीक है, अगर आपको यूज करना है तो आप अपने हिसाब से ड्राइंग पिन्स को यूज करेंगे। अगर आपको चार यूज करना है तो चार यूज कीजिए, छह यूज करना है तो छह यूज कीजिए, डिपेंड, ठीक है, डिपेंड्स आप पर पड़ता है कि आप कितने ड्राइंग पिन्स या सेलो टेप का इस्तेमाल करते हैं। अब आ जाते हैं फ्रेंच वक्र, ठीक है, फ्रेंच कर्व पर आ जाते हैं। फ्रेंच कर्व, ठीक है, किस पर? फ्रेंच कर्व। मैंने आप सभी को बताया फ्रेंच कर्व में जैसे ड्राफ्टिंग टेम्पलेट आप सभी ने सुन देखा है कि नहीं भाई देखा है ड्राफ्टिंग टेम्पलेट, ठीक है, ड्राफ्टिंग टेम्पलेट, ड्राफ्टिंग टेम्पलेट, ठीक है, उसी में फ्रेंच कर्व, सर्कल, ठीक है, बहुत सारे होते हैं, लेकिन फ्रेंच कर्व अगर देखा जाए कुछ अलग ही शेप होता है, मैंने आपको बताया था, सॉरी कुछ कुछ इस प्रकार सा फ्रेंच कर्व होता है, जैसे ये कर्व दिखाई दे रहा है, कर्व दिखाई दे रहा है, इसी को ये बोलते हैं फ्रेंच कर्व, ठीक है, फ्रेंच कर्व। और ड्राफ्टिंग टेम्पलेट जो होता है, ड्राफ्टिंग टेम्पलेट होता है different different shapes with different sizes, मतलब जैसे अलग अलग प्रकार के, ठीक है, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपके साइजेस भी रहेंगे एंड डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आप सभी के पास क्या होंगे। जैसे सर्कल ले लूं मैं, ठीक है, सर्कल अगर ले लिया जाए तो ये सर्कल मान लेते हैं हम लोग कितने एमएम का है, 40 एमएम का सर्कल है। 40 एमएम का सर्कल, ठीक है, रिप्रेजेंट किया गया है 40 एमएम का। अगर 40 एमएम है तो 60 एमएम, 80 एमएम, 40, 50, 60, 70, ठीक है, ऐसे ही डिनोट्स किए जाएंगे। अगर स्क्वायर ले लेते हैं, 20 एमएम का है, ठीक है, 20 एमएम है तो 30, 40, 50, 60, मतलब हर एक ड्राफ्टिंग टेम्पलेट में हर एक साइजेस, रेक्टेंगल, स्क्वायर, ठीक है, रेक्टेंगल हो गया, स्क्वायर हो गया, सर्कल हो गया, ठीक है, इलिप्स हो गया, ठीक है, हर एक साइज के मिलेंगे इसमें। अब इसी तरीके से अगले वाले टॉपिक पर चला जाता है, ठीक है, डस्टर क्लॉथ या डस्टर। डस्टर क्लॉथ, डस्टर तो आप सभी ने देखा होगा, व्हाइट बोर्ड के डस्टर्स अलग होते हैं और चाक बोर्ड, ठीक है, ठीक है, चाक बोर्ड के डस्टर अलग होते हैं। तो हर एक डस्टर्स के अलग होते हैं मीन्स भी, ठीक है। व्हाइट बोर्ड का डस्टर अगर होता है तो वो इंक को, ठीक है, इरेज करने का काम करता है। वैसे ही अगर चाक बोर्ड का डस्टर है तो वो चाक को मिटाने का, डस्ट को हटाने का काम करता है। वैसे ही हमारा डस्टिंग क्लॉथ होता है, डस्ट को हटाने का काम किया जाता है, remove the dust on the dusting cloth, to, to the dusting cloth, ठीक है। तो डस्टिंग क्लॉथ के माध्यम से क्या करते हैं हम लोग, इरेजर अगर इरेज करते हैं तो इरेजर के, ठीक है, डस्ट हो गए, पेंसिल्स के डस्ट हो गए, इन सभी को डस्टिंग क्लॉथ के माध्यम से, ठीक है, डस्टिंग क्लॉथ के माध्यम से रिमूव करते हैं। ड्राइंग इंक हो गया, ठीक है, ड्राइंग इंक, स्केच फाइल हो गया। अब स्केच फाइल क्या होता है, जैसे आप सभी ने बहुत सारी ड्राइंग, ठीक है, बना लिया है, तो उन सभी ड्राइंग्स को एक प्रॉपर वे में रखने के लिए, ठीक है, जैसे मार्केट में आप सभी ने देखा होगा फाइल, कुछ बच्चे बचपन से ही बनाना जानते हैं फाइल्स को, जैसे हमें फाइल्स को क्या करना भाई, जमा करना है, बहुत सारे स्केच बनाए जाते हैं, तो उन सभी को स्केच को एक ही फाइल के अंदर रखा जाता है, तो उसे बोलते हैं स्केच फाइल। स्केच फाइल है तो स्केच फाइल, ठीक है। तो हर एक जो चीज हम रखते हैं उस फाइल को उस साथ के नाम को जोड़ देते हैं। अगर हमने ड्राइंग शीट के बहुत सारे ड्राइंग बनाए हुए हैं तो उसमें अगर रख दिया तो हमने क्या हो गया, फाइल के अंदर अगर उसको रख दिया तो हो जाएगा हमारा स्केच फाइल।
ठीक, ऐसे ही चलते हैं अग नेक्स्ट अगले वाले पर। अगला वाला हमारा क्या है भाई, अब आते हैं, ठीक है, method of setting of a drawing sheet on the drawing board. ठीक है, ड्राइंग बोर्ड पर ड्राइंग शीट को, ठीक है, क्या कह रहा है, सेट करने के लिए, ठीक है, drawing board method of setting, ठीक है, of drawing sheet, drawing sheet को सेट करने का method on the drawing board, drawing board पर ड्राइंग शीट को कैसे सेट करते हैं, ठीक है, तो मैंने आप सभी को बताया सेट करने का तरीका भी बता दिया। उसी के साथ साथ क्या कहा था भाई, ड्राइंग बोर्ड पर ड्राइंग शीट को रखते हैं, ठीक है, और उसको क्या करते हैं, पिन के माध्यम से, ठीक है, सेलो टेप के माध्यम से आप सभी सेट कर सकते हो। एक और बात, ड्राइंग शीट पर लेआउट बनाते हैं, जैसे कुछ पट्टियां आपको दिखाई दे रही हैं यहाँ पर, ठीक है, तो इस पट्टियों के माध्यम से क्या बनाते हैं, लेआउट। मतलब अगर इतना है तो सारा लेआउट इतना ही रहना चाहिए, ठीक, लेआउट हम बता रहे हैं, ठीक है, लेआउट ये कुछ इस प्र-, ठीक है, कुछ इस प्रकार से लेआउट हमारा बनेगा, पट्टी जिसको बोलते हैं layout of a drawing sheet, ठीक, तो ये layout of a drawing sheet इसको बोलते हैं, ठीक है। मार्जिन या बॉर्डर लाइंस, मार्जिन या बॉर्डर लाइंस, तो ये जो एक लाइन दिखाई दे रहा है जो लेआउट बनाकर छोड़ देते हैं, इसको एक लाइन को बोलते हैं मार्जिन आर बॉर्डर लाइंस, ठीक है, मार्जिन्स आर बॉर्डर लाइंस इसको रिप्रेजेंट करते हैं, इसी को बोलते हैं margins are border line. Title block, ठीक है, represented by the title block. Title block में क्या क्या रिप्रेजेंट किया जा सकता है, ठीक है, उन सभी चीजों के बारे में अब डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। टाइटल ब्लॉक जो होता है, ठीक है, एक इंस्टीट्यूट में अगर हम लोग एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू अ इंस्टीट्यूट, अगर इंस्टीट्यूट में एग्जाम दे रहे हैं अकॉर्डिंग टू इंस्टीट्यूट हो जाएगा, अगर कहीं किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू अ कंपनी, ठीक, तो दोनों अलग-अलग वे होते हैं, उन दोनों में भी दो तरीके से यूज किए जाते हैं, एक हॉरिजॉन्टली टाइटल ब्लॉक, एक vertically title block. Proper way में अलग-अलग वे से यूज किया जाता है। तो title block use according to use देखा जाए टाइटल ब्लॉक को, ठीक, तो देखते हैं कुछ इस प्रकार टाइटल ब्लॉक हमें मिलेगा, ठीक है, ये रहा आपका टाइटल ब्लॉक। तो ये टाइटल ब्लॉक को रिप्रेजेंट करने का एक, ठीक है, प्रॉपर वे है। इस प्रॉपर वे में आप सभी क्या कर सकते हो, डायमेंशन शो कर सकते हो, इंस्टीट्यूट नेम शो कर सकते हो, ठीक है, शो करता है ये सभी, सभी चीजों को शो करता है। इंस्टीट्यूट नेम हो गया, ठीक है, इंस्टीट्यूट नेम, ठीक है, Candidate name, institute name, candidate name, dimension, ठीक है, dimension, scale, title of drawing, description, ठीक है, नंबर ऑफ, ठीक है, नंबर ऑफ जो जिसको बोल सकते हैं रिप्रेजेंट करने का एक अलग वे में रिप्रेजेंट करने का एक अलग वे है ये डिस्क्रिप्शन के माध्यम, ठीक है, डिस्क्रिप्शन टाइटल ब्लॉक हो गया, ठीक है, टाइटल ऑफ ड्राइंग, ठीक है, represented of the title of drawing, बहुत सारी चीजें इस, इस ठीक है, इस माध्यम के जरिए, सिग्नेचर्स, ठीक है, अप्रूवल, फिनिशर, मतलब हर एक चीज को रिप्रेजेंट करने का ये एक अलग वे है। क्या है? टाइटल ब्लॉक, ये आपका रहा लास्ट, ठीक है। टाइटल ब्लॉक में जो रिप्रेजेंट करेंगे क्या क्या उसमें होना चाहिए टाइटल ब्लॉक के अंदर, ठीक है, टाइटल ब्लॉक के अंदर क्या क्या होना चाहिए वो सारी चीजें यहाँ पर दी गई हैं। Name of the institute, scale हो गया, projection symbol, name of the institute, scale, projection symbol, ठीक है, title of drawing, title of drawing, ठीक है, designer, name of the designer, name of designer, designer, name of designer, name of the designer हो गया, आरेखन खींचने वाले का नाम, ठीक है, कैंडिडेट नेम्स जो, ठीक है, कैंडिडेट नेम्स, ठीक है, एंड किस डेट को, ठीक है, किस डेट को, ठीक है, जिस डेट को डिनोट करना है, ठीक है, which is denoted on the dates, ठीक है, अगर 24 को हमने, ठीक है, 24 को हमने क्या किया है भाई, ठीक है, टाइटल को अगर 24 को हमने ड्राइंग शीट को बनाया है, ठीक है, ड्राइंग शीट को बनाने का तारीख अगर 24 है हमारा, ठीक है, क्या है भाई, 24 है, या मान लेते हैं 20 है, 21 एंड 24, 20 जनवरी 2024 को अगर डिनोट किया गया है तो डिनोट करने का डेट जो होगा, ठीक है, ड्रॉ करने का जो डेट होगा, ठीक है, वो यही डेट को दिया जाएगा, ठीक है।
Inspection of the drawing sheet, अगर जो इंस्पेक्शन कर रहा है, ठीक है, नेम ऑफ द इंस्पेक्टर, ठीक है, जो कोई भी इंस्पेक्शन कर रहा है, जांच रहा है, ठीक है, जांचने, ठीक है, जो कोई भी जांच रहा है उस व्यक्ति का नाम, ठीक। Name of the standard, name of the standard जो स्टैंडर्डाइज कर रहा है, ठीक है, विच इज द डेट्स, किस डेट को स्टैंडर्डाइज कर रहा है तो उस डेट को भी, ठीक है, नेम ऑफ द स्टैंडर्ड, ठीक है, किस डेट को स्टैंडर्डाइज किया जा रहा है, ठीक है, उस डेट को भी डिनोट करना, ठीक है। अप्रूवल, अब किस डेट को अप्रूवल दिया जा रहा है, ठीक है, नेम ऑफ द अप्रूवल, ठीक है, जो अप्रूवर देता है, ठीक है, name of the approver and date of the approval, date of the approval, ठीक है। जैसे जैसे स्टैंडर्डाइज करेंगे तो उस स्टैंडर्डाइज करने वाले व्यक्ति का डेट भी होना चाहिए, मतलब इस डेट को स्टैंडर्डाइज किया गया है। अगर अप्रूव कर रहा है तो नेम ऑफ द अप्रूवल, ठीक है, approver and date of the approval, which is the last number of the most important, जिसको बोल सकते हैं ड्राइंग नंबर, ठीक। यही ड्राइंग नंबर से आप सभी का सारा, ठीक है, सभी चीजें पता चल जाती हैं, ठीक है। ड्राइंग शीट का जो नंबर होता है which is denoted on the candidate, candidate को ये डिनोट करने का सबसे proper way and the last most important way जिसको बोलते हैं, यही होता है, ठीक है, डिनोट करने का ये। तो आज का जो सारा आपका सभी का था लगभग फर्स्ट चैप्टर का इंट्रोडक्शन, सभी चीजें खत्म हो चुकी हैं। अब चलेंगे सभी चीजें, पेंसिल्स हो गया, ग्रेडिंग सिस्टम हो गया, सभी चीजों को प्रॉपर वे में आप सभी को बताया जाएगा। उसी के साथ साथ, ठीक है, उसी के साथ साथ पेंसिल्स हो गए, लाइंस हो गया, ठीक है, लाइंस हो गया, पेंसिल्स हो गया, सभी चीजों को खत्म किया जाएगा एक प्रॉपर वे में। फिर उसके साथ आपका स्केल स्टार्ट होगा, कुछ क्वेश्चंस कराए जाएंगे, ठीक है। फिर एलिप्स, पैराबोला, हाइपरबोला जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं इन सभी को डिनोट कराए जाएंगे, एक प्रॉपर वे में बताया जाएगा। तो आज के क्लास के सेशन को इसी जगह एंड किया जाता है। कल के नए क्लास में एक प्रॉपर वे में, ठीक है, इस क्या क्या सीखा जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, पेंसिल्स हो गया, लाइंस हो गया, ठीक है, एंड स्केल्स हो गया, ठीक है, सारे नंबर ऑफ जितने भी हैं, ठीक है, क्वेश्चंस कराए जाएंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो आज की क्लास के सेशन को इसी जगह एंड किया जाता है और बढ़िया से, ठीक है, पढ़ते रहिए, लगातार धुआंधार धुआंधार तैयारी करते रहिए।